Hello and welcome everyone, this side Mahendra Singh and you are watching Unacademy NEET live daily. बच्चों 3.0 का सेशन शुरू हो चुका है। आज से हम लाइव डेली 3.0 का आगाज कर चुके हैं। दो साल पहले हमने 1.0 किया था, फिर हमने 2.0 किया। आज मैं बहुत खुश हूं कि 3.0 का अनाउंसमेंट होकर आज से सेशन शुरू हो चुके हैं। आप लोगों का ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स मजेदार है, मतलब देख का तारीफे काबिल है, मजा आ जाता है यार आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करके। यस, अच्छा, अब कई सारे बच्चे ना एक चीज सोच रहे होंगे कि यार इलेक्ट्रोस्टैटिक्स होना था, है ना, शुरू तो ऑप्टिक्स से हो रहा है, मतलब एकदम ही बिल्कुल अलग ही। यस, चलो पहले थम्स अप करके फटाफट से मुझे बताओ, है ना, थम्स अप करके बताओ, ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है? कम ऑन एवरीबॉडी। रुको, आदित्य, फातिमा, आयोन, अनुराधा, श्रद्धा, कुंदन, सौम्या, विक्रांत, एवरीबॉडी। ठीक है, पूरा शेड्यूल बताने वाला हूं, कितने लेक्चर्स होंगे, क्या होंगे, किस तरह से होंगे, कंप्लीट डिटेल्स, कंप्लीट डिटेल्स के साथ शुरू करेंगे। ठीक है, हर एक चीज को डिटेल में जाकर जानेंगे कि भाई आज ही पूरा शेड्यूल बता दूंगा। ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स आज शुरू हो रहा है, कब खत्म हो जाएगा, कौन-कौन से टॉपिक्स के कितने कितने लेक्चर्स होंगे और उनमें एडिशनल चीजें क्या होंगी आप लोगों के लिए, right. So just you don't worry, everything perfect. Very very good evening to all of you guys. Yes, very good evening, very good evening, very good evening, बहुत अच्छे, चलिए ग्रेट। हाँ, मैं एक बार देख लूँ अपना सेटअप कि मैं ठीक ठाक दिख रहा हूँ कि नहीं दिख रहा हूँ, है ना, तो पता चला तुम बोलोगे सर ये क्या हो गया, मतलब आपको नहीं, है ना। हाँ, तो यार आज पढ़ेंगे हम, है ना, बता देते हैं जरा। ray optics से शुरू करने के पीछे कारण था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स Unacademy NEET के यूट्यूब चैनल पर मैं 12-13 बार पढ़ा चुका हूं यार, मैं परेशान हो गया, मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ा पढ़ा के पढ़ा पढ़ा के, ठीक है। सो दिस टाइम हम थोड़ा सा अलग करते हैं, ठीक है। और एक चीज ये बच्चों की काफी जल्दी आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। ray optics से हम कहानी शुरू करते हैं। टफेस्ट चैप्टर लगता है बच्चों को, जो सबसे टफ लगता है अगर उसी को सबसे पहले ग्रिप में कर लिया तो हमारा neet 2022 हमारी जेब में होगा, जब चाहे तब क्रैक कर लेंगे। ऐसी स्थिति में आना चाहते बच्चों, राइट। सो जो ray optics है आज उसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम उसमें पढ़ने वाले हैं रिफ्लेक्शन एट Plane Surfaces और Laws of Reflection और ढेर सारे इनके क्वेश्चंस, कुछ होमवर्क भी होंगे और कुछ हम क्लास में डिस्कस करेंगे, राइट।
चलिए बहुत बढ़िया। तो आप सब लोगों की जो है सहमति मिल चुकी है आगे बढ़ने की, तो शुरू करते हुए आगे बढ़ जाते हैं और कुछ कुछ चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। आज के सेशन में आपको काफी चीजें अमेजिंग और नई लगेगी। So yes, this side Mahendra Singh and this is the team of Unacademy NEET बच्चों, जो लाइव डेली, इस लाइव डेली 3.0 में आपको आपके बोर्ड्स प्लस neet 2022 के लिए परफेक्ट तैयार करेगी। 2023 के लिए भी हम प्लानिंग कर रहे हैं, बहुत जल्दी रिवील कर देंगे। ओके गाइस, सो आप बिल्कुल परेशान मत होइए, स्टे ट्यून्ड विद अस। ऐसा नहीं है कि डे वन है तो आए हैं, कल से फिर कहीं और हम ढूँढने निकल गए, राइट? ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। कंसिस्टेंसी अगर आप मेंटेन करेंगे फॉर श्योर रिजल्ट आपका आपके हाथ में होगा, ठीक है। चलिए, तो अगर आप इस चैनल पर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, hit the bell icon also so that NEET live daily के सारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच सके। ओके गाइस, यस, सो फटाफट से जो है चैनल को सब्सक्राइब करो, hit the bell icon also so that आपको हर एक चीज घर बैठे मिल जाए, है ना। तो ये काम करना मत भूलना और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। सो शुरू करते बच्चों, ray optics, reflection at plane surfaces. आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। मैं चैट सेक्शन में आकर नाम नहीं ले पाऊँगा बिकॉज अगर बच्चा बाद में रिकॉर्डेड भी अगर देखेगा तो उसे किसी तरह का डिस्टर्बेंसेस नहीं हो। तो पढ़ेंगे और आज मैं आपको बताता हूं, ठीक है, कि आ, ये आज ऑप्टिक्स की क्लास में आटा क्या कर रहा है, ठीक है। मैं थोड़ा सा पास से आपको दिखाता हूं। तो ऑप्टिक्स की क्लास में आटा है। आज ऑप्टिक्स की क्लास में एक ऑप्थेल्मिक सर्जरी है आँखों की, ठीक है। आँखों के जो रेड कलर के जिन्हें आप टिश्यूज कहते हैं या ब्लड वेन्स कहते हैं, वो डैमेज जब हो जाते हैं तो उन्हें रिपेयर कैसे किया जाता है, आज वो सारी चीजें भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। एक फिजिक्स एजुकेटर होकर आपको ये बताएगा बंदा कि कैसे ऑप्टिक्स का इस्तेमाल होता है जब आप एक सर्जन बन जाते हैं, जब आप एक डॉक्टर बन जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो कहानी की शुरुआत करते हुए यहां से हम देखते हैं भाई, पहली बात, अगर कोई भी है ना ऑप्थेल्मिक सर्जन अगर होता है तो इस तरह से ये आप देख रहे हैं, है ना, इन्होंने एक सेटअप जो है वियर किया होता है अपनी आँखों पर। तो बेसिकली ये लेंसेज होते हैं यहाँ पर, या माइक्रोस्कोप आप कह लीजिए कि जूम करके छोटी-छोटी जो चीजें होती है ना, बहुत बारीक बारीक, उन्हें देख पाते हैं। तो ये लेंसेज किस तरह से वर्क करते हैं सो दैट बहुत छोटी चीजें भी आपको मैग्नीफाइड नजर आती है और उन्हें आसानी से आप एग्जामिन कर सकते हैं। तो बीइंग अ डॉक्टर आप आगे चल के ये सारी चीजें यूज करने वाले हैं। आज आप फ्यूचर डॉक्टर हैं, आगे चल के आपके नाम के साथ डेफिनेटली डॉक्टर वर्ड जुड़ने वाला है, ठीक है। So how do magnifying lenses work, ये आज आप सीखेंगे। और ये जो चैप्टर हम शुरू कर रहे हैं बच्चों, इस चैप्टर में शुरू हम कर रहे हैं तो क्या-क्या चीजें आप यहां पर सीखेंगे, मैं थोड़ा सा उस पर भी नजर डाल देता हूं। लर्निंग्स आपको क्या-क्या मिलेगी, एक प्लेन मिरर किस तरह से वर्क करता है, इमेजेस कैसे बनती है, कॉन्केव कॉन्वेक्स मिरर किस तरह से वर्क करते हैं, इमेजेस कैसे बनती है, ठीक है, इमेजेस फॉर्म करने का तरीका क्या होता है, लेंसेज किस तरह से वर्क करते हैं और उसकी सारी प्रोसीजर्स बच्चों। फिर आप किसी भी कैमरा के या लेंस के या फिर किसी भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के फील्ड ऑफ व्यू को जानेंगे, ठीक है, किस तरह के वेरियस डिफेक्ट्स होते हैं ह्यूमन आई में, है ना, नियर साइटेड, फार साइटेड, है ना, आप लोगों ने हाइपरमेट्रोपिया और इस तरह की काफी सारी चीजें पढ़ रखी होती हैं। जब आप टेंथ स्टैंडर्ड में होते हैं तो उनका डिटेल वर्जन यहां पर हम पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आपके सिंपल माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप, ठीक है, और कंपाउंड माइक्रोस्कोप, ये सारी की सारी डिटेलिंग आपको इस चैप्टर में मिलने वाली है। ओके, यस, ग्रेट। चलिए तो यहां पर फटाफट से थम्स अप करते चलिए। अब मैं आपको दिखा देता हूं सबसे पहले शेड्यूल। तो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स जो है वो शुरू हुआ है 15 अप्रैल से, प्लेन मिरर पार्ट 1। तो प्लेन मिरर में क्योंकि एक्चुअली ज्योमेट्री बहुत ज्यादा यूज होती है बच्चों, ठीक है, ज्योमेट्री बहुत ज्यादा यूज होती है और ज्योमेट्री ज्यादा यूज होने की वजह से ही इस चैप्टर का नाम ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स है। तो प्लेन मिरर के 3 लेक्चर्स हैं बच्चों, ठीक है, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3। संडे को हमारा कोई लेक्चर नहीं होगा, संडे को आप लोग बिल्कुल रिवाइज करेंगे, मोटिवेट होंगे, आपको मोटिवेशनल वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। फिर 19, 20, 21, 19 को आपका spherical mirror part 1, part 2, refraction part 1, part 2, फिर यहां पर refraction through prism, then refraction at curve surface, then lenses part 1, part 2, optical instrument, एक दिन माइक्रोस्कोप और एक दिन टेलीस्कोप। तो आप 15 अप्रैल से ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स को शुरू कर रहे हैं और 29 अप्रैल को आपका ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स खत्म हो जाएगा, ठीक है। मई के महीने में हमारा वेव्स खत्म हो जाएगा, यानी कि वेव ऑप्टिक्स और हमारा कंप्लीट mordern physics. मई के महीने में आप फिजिक्स की एक बहुत बड़ी ब्रांच को कंप्लीट कर चुके होंगे। ये शेड्यूल मैंने आपको पहले बता दिया। पीडीएफ आपको मिल जाएगी बच्चों, पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर जाकर बस ये सर्च करना है हेलो फिजिक्स। जैसे ही सेशन खत्म होगा मैं पीडीएफ वहां पर डाल देने वाला हूं, ठीक है। पीडीएफ आपको डेली यहीं पर मिलेंगे, ठीक, क्लियर है इतनी बातें? चलो तो शेड्यूल समझ में आ गया भैया। तो डेली, डेली यानी कि आप जो है 4 बजे से लगाकर 4 पीएम टू 4 पीएम टू 9:30, ये आपको क्या करना है, रिमाइंडर्स लगा लेने अपने फोन में, ठीक है। रिमाइंडर सेट कर लो सो दैट अलार्म लग जाए। 5 बजे का डेली 5 पीएम पर आपसे डेली मुलाकात होगी, 5 टू 6:30 फिजिक्स का टाइमिंग है बच्चों। थोड़ा सा हम बाकी सब्जेक्ट्स के कंपैरिजन में एक घंटा आधा घंटा थोड़ा सा ज्यादा लेंगे, 1.5 घंटे का सेशन मैंने रखा है सो दैट ढंग से हम प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं आगे। तो ऑप्टिक्स की जब हम बात करते हैं, क्या होता है सबसे पहले ऑप्टिक्स, है ना। तो जब आप ऑप्टिक्स की बात करोगे बच्चों तो this is the branch of physics which deals with the light and its behaviour. ये क्या करती है सर? फिजिक्स की एक ब्रांच है, it is a branch of physics, branch of physics जो क्या करेगी, physics deals with, किसके साथ डील करेगी? डील्स विथ लाइट, है ना। किसके साथ डील करेगी बच्चों? लाइट के साथ डील करेगी। अब जो लाइट है ना, जो लाइट है, डील्स विथ लाइट, आज Unacademy प्लस पर मेरा पहला सेशन होने वाला है, ठीक है, यानी कि sanjeevni बैच का, उसमें मैं ईएम वेव पढ़ाने वाला हूं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो उसमें लाइट जो है हमें पता चलती है, सर मैक्सवेल ने कहा था कि लाइट ड्यूअल नेचर की है, ये पार्टिकल नेचर को भी शो करती है और ये वेव नेचर को भी शो करती है। लाइट कैसी है बच्चों? लाइट शो करती है ड्यूअल नेचर, और जब ये ड्यूअल नेचर शो करती है मतलब हम इसे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाए, अलग-अलग नहीं बता पाए। एब्सोल्यूट पार्टिकल नहीं है और ना ही एब्सोल्यूट वेव है, ये दोनों को एक साथ दिखा रही है। आप इसे कह सकते हो कि ये दोगली है। ये कैसी है दोस्तों? ये दोगली है। तो इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो स्पेसिफिकली यहीं पर यूज होते हैं और कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स स्पेसिफिकली यहीं पर यूज होते हैं। तो कुछ ऐसे फिनोमिनन, कुछ ऐसे फिनोमिनन जैसे कि आपका रिफ्लेक्शन, ठीक है, कुछ ऐसे फिनोमिनन जैसे कि रिफ्लेक्शन, कुछ ऐसे फिनोमिनन में जैसे आपका रिफ्रैक्शन, ठीक है, ये कुछ ऐसे फिनोमिनन हैं बच्चों जो कहां मिलते हैं, जो पार्टिकल नेचर को बताते हैं, जो किसको बताते हैं कि लाइट पार्टिकल नेचर की है। और यहां पर इट इन्वॉल्व्स ज्योमेट्री बच्चों, ये क्या इन्वॉल्व करती है? It involves geometry. अभी आप देखोगे टेंथ की मैथमेटिक्स का इतना यूज होगा ट्रायंगल वगैरह का, तो आपको समझ आएगा। So it involves geometry, that is why इसका नाम है ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, ठीक है। सो ऑप्टिक्स की एक ब्रांच जो पार्टिकल नेचर पर बेस्ड है बच्चों, उसे हम कहते हैं ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स। ज्योमेट्रिकल इसलिए बिकॉज इसमें बहुत ज्यादा ज्योमेट्री का यूज होता है, एंड एटसेट्रा एटसेट्रा। आप लिख लें, मैंने दो ही एग्जांपल बस लिखे। अगर हम बात करें वेव ऑप्टिक्स की, यहां पर कुछ फिनोमिनन जैसे सबसे बेहतर आपका interference of light, interference, interference के बाद में डिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन के बाद में आपका पोलराइजेशन, ये कुछ ऐसे फिनोमिनन हैं जो वेव नेचर को बताते हैं और वेव नेचर को बताते हैं, इसलिए ऑप्टिक्स की इस ब्रांच को हमने वेव ऑप्टिक्स कह दिया। ऑप्टिक्स की इस ब्रांच को हमने क्या कहा बच्चों? वेव ऑप्टिक्स कहा। ऑप्टिक्स में टोटल दो ब्रांचेस हैं आपके पास, एक ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स और एक आपके पास क्या है, वेव ऑप्टिक्स। पहले हम ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स को कंप्लीट करेंगे, बाद में फिर हम वेव ऑप्टिक्स को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए अब जिसके बारे में पढ़ना है, किसके बारे में पढ़ना है? Branch of physics which deals with light. किसके साथ डील करेंगे बच्चों? लाइट के साथ। अब अगर लाइट के साथ डील करेंगे तो लाइट एग्जैक्टली है क्या, है ना, लाइट है क्या, पहले वो तो पता चले, फिर हम उसके साथ डील करना सीखेंगे। तो हम चल के समझते हैं कि भाई लाइट के बारे में कहानी। तो लाइट के बारे में जब भी बात होती है तो सबसे पहला सवाल आता है कि लाइट एक ऐसी थिंग होगी या लाइट कुछ ऐसा है जो नजर आता होगा। एम आई राइट एवरीवन? फटाफट से मुझे चैट सेक्शन में लिख के बताओ, क्या लाइट विजिबल है? क्या लाइट विजिबल है? एक अमेजिंग एक्सपेरिमेंट का वक्त आ चुका है, ठीक है।
डज लाइट विजिबल बच्चों? डज लाइट विजिबल? चलो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना है ना, वो मत भूलना, शेयर बटन का इस्तेमाल करना, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। हाँ जस्ट अ मिनट, चलो यस यस यस, कुछ लिख रहे हैं यस लाइट इज विजिबल, कुछ लिख रहे हैं कि लाइट विजिबल नहीं है। आप शायद, शायद आप जानकर हैरान होंगे, डज लाइट विजिबल, जवाब है नो, लाइट नहीं दिखाई देती। कैसी बात कर रहे हो सर, हमारे घर में बल्ब है चालू करते नजर आता है, ठीक है, हमारे घर में बहुत सारे ट्यूबलाइट्स हैं चालू करते नजर आता है, तो हमें लाइट तो नजर आ रही है, लाइट तो नजर आ रही है। एक्चुअल में जिन्हें आप देख पा रहे हैं वो लाइट नहीं है, कुछ ऐसे ऑब्स्टेकल्स हैं लाइट के रास्ते में, कुछ ऐसे पार्टिकल्स हैं जिनके साथ लाइट जब टकराती है तो वो पार्टिकल्स नजर आते हैं, लाइट नहीं नजर आती। ठीक है, एक बहुत बढ़िया सा एक्सपेरिमेंट करते हैं। If you all are ready, are you guys ready for the experiment? इसके बाद सर्जरी आने वाली है। If you all are ready with the experiment, then हम जो है डेफिनेटली क्या करने वाले हैं, एक बढ़िया सा एक्सपेरिमेंट करेंगे, लाइव क्लास एक्सपेरिमेंट बच्चों, ठीक है, क्योंकि फिजिक्स देखते हैं अगर हम तो सीखते हैं हम, राइट जी। चलिए तो मैं करने जा रहा हूं, है ना। अब अंधेरा अंधेरा होगा, थोड़ा सा अंधेरा होगा। अब अभी मैं आपको जो है कुछ अंधेरा करके कुछ चीजें दिखाने वाला हूं और आप देखकर बोलोगे, है ना, कि यार ये क्या हो गया अचानक से, ठीक है। तो अंधेरा करने जा रहा हूं क्योंकि हमें लाइट देखनी है, अगर लाइट देखनी है तो अंधेरा करना पड़ेगा, तो अंधेरा कायम रहे। अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना कि भैया ये है Unacademy NEET की टीम और यहां पर इस तरह के होते हैं sessions, right. Does light visible, ये मैंने आपके सामने क्या किया, देखो फोन यहां पर मैं अगर ऐसे करूंगा तो एक bright spot you can see, but ये लाइट जब ट्रेवल कर रही है स्ट्रेट पाथ में आपको नजर नहीं आ रहा है। फोन से मेरे हाथ तक लाइट पहुंच रही है बट बीच में आपको नजर नहीं आ रहा है। एम आई राइट एवरीवन? अरे यार हाँ या ना कुछ तो लिखो दोस्तों, कुछ तो लिखो। यस, जिंदगी भर कभी नहीं भूलोगे, वैसी मेथडोलॉजीज यूज करेंगे हम पढ़ने के लिए, ठीक है। This is 3.0, something very different which you have never ever seen somewhere. तो आपने क्या देखा भैया, बात आपकी बिल्कुल सही है, हमारे हाथ और फोन के बीच की जो गैप है उसमें हमें लाइट नजर नहीं आ रही है। अब मैं आपको दिखाता हूं। नाउ हैव यू सीन, आपने देखा क्या? आपने देखा कि कुछ पार्टिकल्स मैंने क्या किया, कुछ पार्टिकल्स को मैंने उड़ाया और उस रास्ते में, उस गैप में जहां आप मेरे हाथ के बीच में और फोन के बीच में आपको कुछ नहीं नजर आ रहा था, वहां पर आप देख पाए, हां लाइट है, राइट।
So what is it, है क्या ये? एक्चुअल में आपको लाइट नहीं दिख रही थी। अब, अब, अब क्या है भाई, अगर लाइट दिख रही होती, लाइट तो पहले भी थी और लाइट बाद में भी थी, लाइट पहले भी थी और लाइट बाद में भी थी, तो फिर ऐसा क्या हुआ जो पहले नहीं दिख रहा था लेकिन बाद में दिखा? सो बच्चों, लाइट विजिबल नहीं होता है। Light, does light visible? No. क्या दिखता है हमें? दिखते हैं पार्टिकल्स, ठीक है, पार्टिकल्स, और हम इन्हें कहेंगे ऑब्स्टेकल्स, पार्टिकल्स और obstacles which are in the path of light, which are in the, कहां पर बच्चों, path of light are visible, path of light are visible. तो अब क्या होता है, जो यहां पर ऑब्स्टेकल हैं और जो ये पार्टिकल्स हैं ये साइज में बहुत छोटे होते हैं। ये जो पार्टिकल और ये जो ऑब्स्टेकल हैं ये साइज में क्या होते हैं बच्चों, very very small, very very small. तो आप इन्हें कभी क्या करते हो, आपको ये साइज वाइज नजर नहीं आते, तो आपको लगता है कि यार लाइट चालू हुई मतलब लाइट नजर आ रही है, है ना। फील हुआ, अमेजिंग, बेहतर था, मजा आया कि नहीं, समथिंग डिफरेंट। यस, इसको टिंडल इफेक्ट कहते हैं, आप इसे उस नाम से जान सकते हैं बच्चों, टिंडल इफेक्ट के नाम से, ठीक है। तो मैंने कुछ नहीं किया, अगर कोई जानना चाहता है तो मैंने सेलफोन यूज किया और सेलफोन के सामने मैंने आटा रखा सिंपल, और आटे को फूंक देके उड़ाया और वो आटे के टीनी पार्टिकल्स हमें नजर आ रहे थे। ओके, चलो अब यहां से आगे बढ़ते हैं। तो जो बात मैं आपके साथ करने जा रहा था कि सर हम तो मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, नीट के एग्जामिनेशन में एक इंपॉर्टेंट रोल होता है ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स का, उस लिहाज से तो हम पढ़ें, लेकिन हमें आगे कहां काम आएगा, मेडिकल स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी क्या उपयोगिता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं एक ऑप्थेल्मिक सर्जन एक सर्जरी कर रहे हैं, एक पेशेंट है जिसकी आंखों में, है ना, रेटिना में यहां रेटिनल डैमेज है, जिस रेटिनल डैमेज को लाइट की मदद से क्या किया जाता है बच्चों, लाइट की मदद से इसे सही किया जाता है। कुछ स्पेसिफिक काइंड ऑफ रेडिएशंस जैसे हीलियम नियॉन लेजर का यहां पर यूज किया जाता है और ब्लू या फिर ग्रीन कलर की लाइट को सेंड किया जाता है आपके आंखों के रेटिना पर, तो वहां पर वो आपके आंखों को हार्म भी नहीं करती है और जितने भी यहां पर डैमेजेस हैं उन्हें रिपेयर कर देती है, क्योंकि जो रेड कलर के जो ब्लड वेन्स आपको नजर आते हैं ना, आप ज्यादा बेहतर समझते हैं बायोलॉजी, तो वो इस ब्लू कलर या ग्रीन कलर की लाइट को क्या कर पाते हैं, अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाते हैं और उनका जो है ट्रीटमेंट पॉसिबल हो पाता है। तो ऐसा ही एक ट्रीटमेंट मैंने आपको बस दिखाने की कोशिश करी है। ऐसा नहीं है कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम पढ़ रहे हैं उसका यूज नहीं होगा। आप देखिए यहां पर लाइट का यूज करके, ठीक है, यहां पर जो रेटिनल डिटेचमेंट विथ टीयर बच्चों, है ना, रेटिनल डिटेचमेंट विथ टीयर यहां पर हो रहा है। अब मुझे ज्यादा मतलब I am not a doctor, तो उतनी टेक्निकल डिटेल्स तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा, but yes you can understand one thing over here कि सर यहां पर लाइट का एक प्रॉपर यूज हो रहा है, ठीक है। ऑप्थेल्मिक सर्जन यहां पर एक क्या कर रहे हैं, पर्टिकुलर सर्जरी परफॉर्म कर रहे हैं जिसमें, अ, एयर यहां पर एंट्रैप्ड हो गई है समहाउ, कुछ हवा जो है वो रुक गई है और उस हवा को यहां से वो शक करके क्या कर रहे हैं बच्चों, बाहर निकाल रहे हैं। तो ये था लाइट का प्रैक्टिकल यूज जो आप करेंगे अपने एमबीबीएस कर लेने के बाद, जब आप एमडी करके सर्जन बनेंगे तब बच्चों। तो ऐसा नहीं है कि जो कुछ हम पढ़ रहे हैं उसका उपयोग नहीं है, उपयोग बहुत जबरदस्त है, ठीक है। ओके गाइस, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, चलो थम्स अप करते जाना। तो अब हम बात करते हैं बच्चों, एक्चुअल वहां आ जाते हैं जहां से हमें क्वेश्चंस आएंगे। सबसे पहला टॉपिक है हमारा reflection of light. Reflection of light is simply bouncing back of reflecting of reflection of light is simply bouncing back of light. जैसे ये जो प्लेन मिरर है ना, ये जो प्लेन मिरर है, आपने लाइट को यहां पर भेजा ऐसे, ये यहां पर पहुंचेगी और टकराने के बाद में वापस उसी मीडियम में लौट आएगी। यू सेंट अ लाइट, वो गई, टकराई और उसी मीडियम में वापस लौट आई। तो हम इसे फिनोमिनन को कहते हैं reflection of light. Phenomenon of turning back और bouncing back of light when incident on the boundary of two media is called reflection. बच्चों, जिस बाउंड्री से ये बाउंसिंग बैक करता है उसे रिफ्लेक्टर कहते हैं या फिर हम उसे मिरर कहते हैं। मिरर दो तरह के होते हैं, यहां पर मिरर दो तरह के होते हैं, प्लेन मिरर भी होते हैं और स्फेरिकल मिरर भी होते हैं। प्लेन मिरर्स और स्फेरिकल मिरर बच्चों, तो इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे वन ऑन वन। आज हम प्लेन मिरर की कुंडली खोलेंगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब मिरर होता क्या एक्चुअली? पॉलिश्ड ग्लास होता है with silvering on one side. एक तरफ आप क्या करते हो, पॉलिश कर देते हो और दूसरी तरफ आप सिल्वरिंग कर देते हो। हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर मरकरी को पास करवाते हैं जब किसी सरफेस से, तो ये वाला जो सरफेस है ये कैसा हो जाता है बच्चों, ये सिल्वर्ड हो जाता है। और सिल्वर्ड हो जाएगा तो सिल्वर्ड होने के बाद में this surface will become reflecting. तो अब ये रिफ्लेक्ट करने के लिए आपकी मदद करेगा, ये लाइट को बहुत अच्छे से बाउंस बैक कर पाएगा। इज दैट क्लियर? यहां तक सबको समझ में आया? यस। पीडीएफ लेक्चर्स के कहां मिलेंगे? हेलो फिजिक्स का टेलीग्राम चैनल लगा रखा है हर स्लाइड पे बच्चों। जैसे ही लेक्चर खत्म होगा मैं पीडीएफ वहां पर शेयर कर दूंगा, ठीक है। ऑल्दो एक और चीज है, इस 3.0 में आप लोगों के लिए वीडियो बुक भी हम बना रहे हैं जिसमें आपको सारे पीडीएफ लेक्चर लिंक्स, उसके बाद में स्पेशल क्लास के लेक्चर लिंक्स, अलग से अगर हम लोगों ने कोई आपको डीपीपी सेशंस करवाए हैं, प्रैक्टिस सेशंस करवाए, तो उन सबके लिंक्स हम एक जगह पर लाकर स्टोर करने वाले हैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया।
अब यहां पर हम बात करते हैं सर reflection of light. जैसे ये एक मिरर है और आपने यहां पर लाइट को इंसिडेंट किया, 10th स्टैंडर्ड में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है आपने। ये लाइट रे को आपने यहां से इंसिडेंट किया, लाइट रे यहां पर आई, यहां टकराने के बाद में ये जो लाइन आपको दिख रही है which is perpendicular to normal, ये लाइन क्या है बच्चों, दिस लाइन इज, इसको हम कहते हैं perpendicular to mirror, perpendicular to mirror surface, mirror के सरफेस से परपेंडिकुलर है और इसी वजह से इसको हम नॉर्मल कहते हैं। परपेंडिकुलर हो तो नॉर्मल हो गया। So this is your normal. तो नॉर्मल के साथ एक एंगल बनता है जिसको हम कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है आई के साथ, और नॉर्मल के ही साथ ये जो रे है जिसे हम रिफ्लेक्टेड रे कहेंगे, this reflected ray makes a angle जिसे हम एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन यानी कि आर कहेंगे। तो ये हो रहा है reflection of light का फिनोमिनन बच्चों, this is the reflection of light. यहां से जब आप आगे बढ़ेंगे तो और चीजों को समझिए, राइट। इंसिडेंट रे ये यहां पर रही बच्चों, incident ray which is, which is क्या कर रही है बच्चों, फॉलिंग ऑन द मिरर, और reflected ray going away from the mirror, ये यहां पर गया थीटा वन, थीटा टू या थीटा आई या फिर थीटा आर. सो यहां पर दो तरह के रिफ्लेक्शन होते हैं बच्चों, there are two types of reflections, ठीक है। एक होता है स्मूथ सरफेस से जिसको हम स्पेक्युलर या फिर रेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं, और एक होता है जिसे हम डिफ्यूज्ड या फिर इरेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है उसको समझिएगा। जैसे अगर बहुत सारी rays which are parallel to each other, multiple incident rays which are parallel to each other, अगर मल्टीपल इंसिडेंट रेज जो कि एक दूसरे के साथ पैरेलल है वो आपने अगर इंसिडेंट करी एंड आफ्टर रिफ्लेक्शन अगर वो रेज वापस पैरेलल ही जा रही है तो इस तरह के रिफ्लेक्शन को आप कहेंगे रेगुलर या फिर स्पेक्युलर रिफ्लेक्शन। डिफ्यूज्ड में क्या होता है, जो रेज आ रही हैं वो इंसिडेंट तो कर रही हैं parallel, they are incident over the surface parallel, लेकिन उनका जो रिफ्लेक्शन के बाद they are going at some different different angle बच्चों। आफ्टर रिफ्लेक्शन वो रेज पैरेलल नहीं है, तो इस तरह के रिफ्लेक्शन को हम क्या कहते हैं, डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन। इस तरह के रिफ्लेक्शन को हम कहते हैं इरेगुलर रिफ्लेक्शन। यहां आपको क्लियर इमेज नहीं मिल पाएगा बिकॉज मल्टीपल पॉइंट्स पर रेज आर इंटरसेक्टिंग, तो आप इमेज नहीं ऑब्जर्व कर पाते हैं। बेस्ट एग्जांपल, जैसे अपने घरों में जो प्लास्टर की हुई दीवार होती है ना, वहां जाके खड़े हो जाओ तो आपको क्या नहीं नजर आएगा, चेहरा नजर नहीं आएगा। लेकिन अगर आप शीशे के सामने जाकर खड़े होगे, आईने के सामने, तो वो एक Plane Surface होता है, पॉलिश्ड सरफेस होता है, तो वहां से आप बहुत अच्छे से अपनी इमेज को देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर जो रेज आपने इंसिडेंट करी थी, इंसिडेंट रेज पैरेलल है भाई, इंसिडेंट रेज भी कैसी है सर, इंसिडेंट रेज भी पैरेलल है, और ये जो रिफ्लेक्टेड रेज हैं ये भी पैरेलल हैं। तो इस तरह का रिफ्लेक्शन क्या कहलाता है बच्चों, स्पेक्युलर या फिर रेगुलर रिफ्लेक्शन।
आगे बढ़ते हैं, और क्या डिटेल्स हैं। अब आता है बच्चों Laws of Reflection, बहुत इंपॉर्टेंट। तो याद है आप सभी लोगों को, पढ़ा होगा आपने 10th स्टैंडर्ड में Laws of Reflection. दो तरह के लॉज हैं जो बहुत काम के हैं। पहला लॉ तो आपका ये है, ठीक है, इंसिडेंट रे, ठीक है, incident ray, reflected ray and, and normal to the point of incidence, normal to the, normal to the point of, point of incident, normal to the point of incident, all, all lie in the same plane, all lie in the same plane. बच्चों ये आपको यहां पर समझा दिया गया। अब देखो कैसे, इसको थोड़ा सा, थोड़ा बढ़िया तरीके से फील करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ना कि भैया ने बॉक्स में क्यों रखा है ना, व्हाट इज द रीजन जिसमें सर ने ये पूरा का पूरा डायग्राम एक बॉक्स में रखा है। ये बॉक्स आपको बताता है एक्स वाई प्लेन। ये बॉक्स क्या बता रहा है? ये बॉक्स आपको बता रहा है कि मैं एक्स वाई प्लेन में हूं। एवरीवन ये बात एग्री करते हो? ये बॉक्स आपको क्या बता रहा है कि मैं एक्स वाई प्लेन में हूं। अंडरस्टूड? चलो अब अगर जैसे ही आप एक्स वाई प्लेन में हो तो ये इंसिडेंट रे भी कहां पर है? ये पूरा का पूरा डायग्राम कहां पर है? एक्स वाई प्लेन में। So incident ray X Y plane में है, रिफ्लेक्टेड रे भी एक्स वाई प्लेन में है, और तो और ये नॉर्मल भी एक्स वाई प्लेन में ही है। सो यही बात यहां पर लिखी है, incident ray, reflected ray and normal to the point of incidence. क्योंकि नॉर्मल बहुत सारे हो सकते हैं, नॉर्मल यहां भी हो सकता है, नॉर्मल यहां भी हो सकता है, नॉर्मल यहां भी हो सकता है। इसलिए स्पेसिफाई किया कि at the point of incidence, जहां पर रे टकरा रही है वहां का जो नॉर्मल है वो कैसा है बच्चों, एक ही प्लेन में है। क्योंकि एक नॉर्मल तो ऐसा भी हो सकता था बाहर की तरफ, लेकिन हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। So this is the plane mirror का पूरा इमेज बच्चों। दूसरा जो यहां पर रूल है, second one, second one is very simple, angle of incidence is equals to angle of reflection. Angle of incidence is equals to angle of reflection. ये बहुत मजेदार रूल है और आज से आगे 3 दिन तक हम लगभग लगभग इसी रूल का इस्तेमाल करते मिलेंगे बच्चों। इसी पर बेस्ड आपको सारे के सारे प्लेन मिरर के क्वेश्चंस बन जाते हैं। दिस इज ब्रह्मास्त्र फॉर यू, ठीक है। तो इसे बहुत अच्छे से समझना और बहुत अच्छे से याद रखना, ठीक है। Angle of incidence is equal to angle of reflection. अब कुछ चीजें और पढ़ते हैं जरा। लेट अस सपोज दैट कि यहां पर आपको बोला मिरर है, लेट अस सपोज दैट यहां पर आपको बोला मिरर है। अब ये मिरर कैसा होगा, फील करना, ये मिरर कैसा होगा सर? ये मिरर, ये आपका एक्स एक्सिस हुआ सर, ये ऊपर की तरफ आपका वाई एक्सिस हुआ और परपेंडिकुलरली यानी कि स्क्रीन से बाहर की तरफ जेड एक्सिस हुआ, यही होगा।
ये प्लेन मिरर है, ये एक्स एक्सिस हुआ, इससे परपेंडिकुलर वाई और स्क्रीन से बाहर की तरफ जेड, है ना। चलो अब हम किसकी बात कर रहे हैं बच्चों, हम बात कर रहे हैं नॉर्मल की, है ना। तो अब क्या होता है उसे सुनिए। कोई रे, कोई रे इस तरह से आपने भेजी, यहां पे टकराई। अब ये जब इंसिडेंट रे यहां पर आके टकरा रही है तो यहां बनेगा एक नॉर्मल। यहां पर क्या बनेगा दोस्तों, यहां पर बनेगा एक नॉर्मल। ये बना आपके लिए नॉर्मल। अब आपसे अगर मैं पूछूं तो ये वाला सरफेस पॉलिश्ड है और ऊपर वाला सरफेस कैसा है सर, ये वाला सरफेस है रिफ्लेक्टिंग। ये वाला सरफेस कैसा होगा बच्चों, रिफ्लेक्टिंग। तो जो यूनिट वेक्टर होगा, यूनिट वेक्टर, अब थोड़ा सा वेक्टर्स आपको आना चाहिए, है ना, क्योंकि इलेवेंथ स्टैंडर्ड तो आपने पढ़ी होगी, ये मैं अज्यूम कर रहा हूं। अगर नहीं पढ़ी तो मैंने कल भी एक स्ट्रेटेजी सेशन लिया था जिसमें ये मेंशन किया था कि फिजिक्स को कहीं से भी शुरू किया जा सकता है, लेकिन उसके पहले आपको बेसिक मैथमेटिक्स और वेक्टर्स एटलीस्ट आना चाहिए, ठीक है। बेसिक मैथमेटिक्स और वेक्टर्स आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए। तो यहां पर बच्चों क्या होगा, यहां पर नॉर्मल का जो यूनिट वेक्टर होगा यानी कि एन कैप, वो हो जाएगा आपका जे कैप बच्चों, वाई की डायरेक्शन में, वाई की डायरेक्शन में ऊपर की तरफ। अगर ये मिरर पलट के रख देते उल्टा, यानी कि पॉलिश्ड सरफेस नीचे और सिल्वरिंग सरफेस ऊपर, तो फिर आप इसको क्या करते बच्चों, आप बोलते इसका नॉर्मल नीचे की तरफ होता। अगर आप इस मिरर को ऐसे रखते, फॉर एन एग्जांपल, ढंग से समझ लो इस बात को क्योंकि बहुत काम आने वाला है। Let us suppose that this is normal. तो अगर ये नॉर्मल होता ना और ये अगर आपका इंसिडेंट रे होता, ये एंगल अगर यहां पर आपका थीटा होता, तो this normal N K will be minus J, depending upon what is the placing of mirror. Mirror को समझना पड़ेगा, मिरर ऐसे रखा हुआ है या मिरर ऐसे रखा हुआ है, जो उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो ऊपर है या उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस नीचे है, उस पर डिपेंड करता है किस तरफ यहां पर नॉर्मल होगा। ऊपर वाले डायग्राम में प्लस जे, नीचे वाले में माइनस जे, क्लियर हुआ? चलो ये वाला एंगल क्या बनता है बच्चों, थीटा। अब मान लेते हैं कि E1 यहां पर क्या हो गया बच्चों, तो मैं यहां लिख देता हूं E1 जो है, E1 है यूनिट वेक्टर। E1 क्या है बच्चों, यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर का मतलब होता है एक ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड 1 हो। यूनिट वेक्टर का मतलब होता है E1 is a unit vector along, along कहां पर, अलोंग इंसिडेंट रे बच्चों। यूनिट वेक्टर का मतलब क्या होता है बता देता हूं थोड़ा सा। यूनिट वेक्टर का मतलब होता है जिसका मैग्नीट्यूड 1 हो, जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाए बच्चों, जिसका मैग्नीट्यूड 1 हो जाए और केवल डायरेक्शन हो, उसे हम कहते हैं unit vector. So unit vector along incident ray. अब आप यहां पर अगर देखें, कोई आपसे पूछे कि what is the vector, what is the vector representing, what is the vector representing incident ray, कोई अगर आपसे पूछे what is the vector, what is the vector representing, representing किसको बच्चों, रिप्रेजेंटिंग इंसिडेंट रे।
अब देखो बहुत सिंपल है, इंसिडेंट रे को रिप्रेजेंट करने वाला वेक्टर बनाना है आपको। तो आपको यह बात पता होनी चाहिए वेक्टर की नॉलेज से कि सर अगर इस E1 के कंपोनेंट आप बनाएंगे तो दो कंपोनेंट बनेंगे, एक नीचे की तरफ बनेगा सर E1 cos theta और एक राइट साइड बनेगा सर यहां पर क्या, तो आप बोलेंगे सर E1 का साइन थीटा। Are you guys getting my point और नॉट? लिखो जरा यहां पर। सो जिस वेक्टर की आप बात कर रहे हैं, है ना, ये यूनिट वेक्टर को आए आप यहां पर केप लगाकर लिख दीजिए, तो ये E1 vector जो इंसिडेंट का हो जाएगा दिस विल बी E1, यहां पर आप लिखेंगे कॉस थीटा और ये कॉस थीटा आपका माइनस जे में नीचे की तरफ है और प्लस आप लिखेंगे सर E1, ये होगा आपका साइन थीटा और ये जाएगा आपका प्लस आई में। एवरीवन कंपोनेंट लेना, थीटा की तरफ जो जाता है, थीटा की तरफ जो जाता है वो कॉस, थीटा से दूर जो जाएगा वो साइन, बस इतना याद रखो। थीटा की तरफ टूटा, ये व्हाइट लाइन जो है ना इसके दो कंपोनेंट टूटे, first component E1 cos theta, second component E1 sin theta. E1 का वैल्यू तो यहां पर आपका वन है, तो वेक्टर क्या हो जाएगा, वेक्टर हो जाएगा साइन थीटा आई के माइनस हो जाएगा बच्चों कॉस थीटा जे कैप। अब एक मजेदार बात जो आपको यहां पर नोटिस करनी है, सुनिएगा, वो क्या है। वो बात इतनी सी है सिखाने वाली कि अगर मैं आपसे पूछूं तो भाई ये वाला कंपोनेंट क्या कर रहा है, लाइट का ये वाला कंपोनेंट तो मिरर से बिल्कुल ग्रेज करता हुआ जा रहा है, ग्रेजिंग का मतलब है उसके बिल्कुल पैरेलल जा रहा है। तो ये वाला जो कंपोनेंट है ना, ये वाला जो कंपोनेंट है E1 cos theta, ये टकरा के बाउंस बैक कर जाएगा, अपनी डायरेक्शन बदल लेगा। अरे भाई किसी सरफेस पर तुम ऐसे, है ना, कोई मान लीजिए अगर आपके पास कोई बॉल हो, है ना, होनी चाहिए प्रोबेबली, मिल गई तो वेल एंड गुड, नहीं मिली तो कोई बात नहीं, है ना, वैसे यूजुअली बॉल्स रहती ही हैं, बट आज देखो है ना गायब हो गई, नहीं मिल रही। तो अगर आपके पास एक बॉल है, घर पे करके देखना, सरफेस पे लुढ़का दो, तो भाई अगर आपने सरफेस पर बॉल को रोल कर दिया तो वो उसी सरफेस पे रोल करती रहेगी, टकराकर वापस तब आएगी जब सामने दीवार हो। लेकिन अगर उसी बॉल को आपने सरफेस पर ऐसे ऊपर से फेंका तो वो नीचे जाके टकरा के वापस ऊपर आएगी। यानी कि जो परपेंडिकुलर टू द मिरर जो कंपोनेंट है, परपेंडिकुलर टू द मिरर जो कंपोनेंट है वो अपनी डायरेक्शन बदलता है, लेकिन जो अलोंग द मिरर है लाइट का वो कंपोनेंट अपनी डायरेक्शन नहीं बदलेगा। इज दैट क्लियर एवरीवन? बात समझ में आया? बात समझ में आया? ठीक है, चलो। तो यहां पर अगर मैं आपसे पूछूं, लेट अस सपोज दैट इसी में, इसी क्वेश्चन में आपसे अगर कोई ये पूछ ले व्हाट इज द वेक्टर जो रिफ्लेक्टेड रे को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना। क्वेश्चन क्या है देखो, क्वेश्चन ऐसा आ गया, vector representing, vector representing, vector representing reflected ray.
रिफ्लेक्टेड रे को रिप्रेजेंट करने वाला वेक्टर। तो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। देखो अगर तुम इसको E2 वेक्टर लिखोगे, तुमने खुद कहा कि साइन थीटा तो बदलने ही नहीं वाला, यानी कि साइन थीटा तो आई के ही रहेगा, और जो कॉस थीटा है वो यहां पर क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस हो जाएगा, माइनस का जे प्लस का जे हो जाएगा, दैट्स इट, डायरेक्ट आ गया, डायरेक्ट आ गया, वेरी वेरी सिंपल। Are you guys getting my point और नॉट? तो बहुत इजी वे में आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। हालांकि ऐसे सवाल जब आपके सामने आएंगे, जब आप स्पेशल क्लास में मुझसे मिलेंगे तो वहां पर हम इन पे और ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे बच्चों, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा क्या हो जाते हैं, अहम हो जाते हैं, इस तरह की एनालिसिस हमें पता होना। नॉर्मली क्या होता है, जब ऑप्टिक्स होता है ना, तो ये दो लॉज पढ़ते हैं, ये दो लॉज पढ़ते हैं और सीधे कहते हैं चलो आगे बढ़ो, है ना, चलो, चलो आगे बढ़ो। बहुत कम जगह पर आपको ये वाला एक्सप्लेनेशन मिलता है, and this explanation is very very important बच्चों, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों फटाफट से, है ना। तो हम आ जाते हैं सर एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर, that is angle of deviation. कोई लाइट रे आपने भेजी है ना, एंगल ऑफ डेविएशन क्या है, you have sent a light ray, ये इंसिडेंट लाइट रे है। कौन सी है बच्चों, इंसिडेंट लाइट रे। वा-, वाकई में तो क्या होना था, अगर ये मिरर नहीं होता, अगर ये मिरर नहीं होता तो ये लाइट रे क्या करती, इस रास्ते को पकड़कर सीधे ऐसे पहुंच जाती बच्चों। अगर ये, अगर ये लाइट रे यहां मिरर नहीं होता तो ये इसी रास्ते से पहुंच जाती, इजंट इट एवरीवन? एक बार थम्स अप करो, एक बार थम्स अप कर दो फटाफट से, तो मुझे समझ आ जाएगा। प्यारे प्यारे हार्ट्स जब मुझे दिख जाएंगे चैट सेक्शन में, आई कैन अंडरस्टैंड कि अभी तक का एक्सप्लेन किया हुआ हर एक बात आप तक पहुंच पाया, right. Angle of deviation, that clear? यहां तक बच्चों परफेक्ट विजुअलाइजेशन के साथ क्लास चल रही है। I am explaining each and everything in detail, ठीक है, सो दैट आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं हो। बहुत अच्छे। तो ये लाइट रे ऐसे इंसिडेंट होती और इसी डायरेक्शन में चली जाती अगर ये मिरर नहीं होता, लेकिन इस मिरर के होने से, इस मिरर के होने से ये लाइट रे क्या करेगा बच्चों, ऊपर की तरफ चला गया, ये रिफ्लेक्टेड रे हो गया। 30 डिग्री पर इंसिडेंट था तो 30 डिग्री पे ही रिफ्लेक्ट भी करेगा। 30 डिग्री पर इंसिडेंट किया तो 30 डिग्री पे ही रिफ्लेक्ट भी करेगा, ये आपका नॉर्मल है। तो एंगल ऑफ डेविएशन किसे कहते हैं उस पर थोड़ा सा विचार करते हैं बच्चों। एंगल ऑफ डेविएशन का मतलब होता है, ये है क्या आपकी, this is your extended incident ray. ये क्या है बच्चों, this is your extended incident ray. So extended incident ray और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो एंगल है उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, है ना। लिखा हुआ है angle between the light incident on the optical instrument and final emergent ray.
In reflection, angle of deviation delta is angle through which incident light gets turned due to the reflection. कितने एंगल से वो टर्न कर जाता है, तो यहां पर ये delta is your angle of deviation. अब इस वाले टोटल एंगल को देखो, ये 180 होगा। 180 में से लेट अस सपोज दैट अगर इस एंगल को थीटा बोला और इस एंगल को भी थीटा बोला, तो आप एंगल ऑफ डेविएशन क्या लिखोगे sir? Angle of deviation 180 minus आप लिखोगे angle of incidence minus angle of reflection. तो हो जाएगा सर एंगल ऑफ इंसिडेंस और रिफ्लेक्शन बराबर theta theta two theta. So delta is equal to 180 minus 2 theta. जो एग्जांपल आपको दिखाया गया है उस एग्जांपल में एंगल ऑफ डेविएशन हो जाएगा 180 माइनस 2 इंटू में 30 degree, so that comes out to be यहां पर 120 डिग्री। कितना आ जाता है बच्चों? 120 डिग्री। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, यहां पर सबसे विचारणीय बात क्या है, इस डेल्टा का डायरेक्शन बच्चों, इट इज ऑलवेज फ्रॉम, है ना, it is always from extended incident ray towards reflected ray. हमेशा शुरू कहां से होगा? एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे से शुरू होगा, जाकर खत्म कहां पर होगा? रिफ्लेक्टेड रे पर जाके खत्म होगा। तो ये कैसा है, अगर आप यहां पर डायग्राम अभी देख रहे हैं तो ये आपको मिलेगा sir anti clockwise. Many a time आपका न्यूमेरिकल वैल्यू सही हो जाएगा, लेकिन जब आपका डायरेक्शन अगर गलत है तो फिर आंसर पूरा गड़बड़ हो जाएगा। सो 120 degree is the numerical value but anti clockwise direction में है, ये उसका प्रॉपर आंसर हुआ, ठीक है। सो अब यहां पर अगर कोई ये पूछे कि sir what is the angle of incidence, it is the angle made by incident ray with the normal, ठीक है, जो मिरर का नॉर्मल है उसके साथ इंसिडेंट रे जो एंगल बना रही है उसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। बहुत पहले ये कहानी खत्म हो चुकी है सारी, ठीक है, क्लियर है बच्चों? बहुत बढ़िया। चलो तो सेशन अगर मजेदार लग रहा है तो लाइक्स करते रहना और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करते रहना बच्चों, ठीक है। चलो एंगल ऑफ डेविएशन के बहुत सारे एग्जांपल्स हम यहां पर कर सकते हैं, केसेस बना सकते हैं, राइट। एक छोटा सा सवाल मैं आपसे ऐसा पूछता हूं, लेट अस सपोज दैट ये मिरर है, लेट अस सपोज दैट ये मिरर है और ये मिरर कहां पर दिया बच्चों, ये मिरर आपको दिया हुआ है एट एन एंगल ऑफ से 60 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल बच्चों, 60 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल। अब यहां पर, यहां पर क्या हो गया, एक रे आ रही है, a ray which is coming horizontally, a ray which is coming horizontally, incident ray. बताइए एंगल ऑफ डेविएशन कितना होगा, ये आपसे पूछा है, विथ डायरेक्शन बताना है, विथ डायरेक्शन बताना है। Come on do it fast, जल्दी से करो। चलो बहुत सही, बहुत सही दोस्तों, Anti clockwise how sir, please explain. बच्चे यहां से this is the extended incident ray, from extended incident ray towards reflected ray, है ना। From extended incident ray, let us suppose that this is the incident ray, है ना, this is the incident ray and this is the extended incident ray, ये extended incident ray है and this is the reflected ray. ये वाला रे कैसा हो गया बच्चे, रिफ्लेक्टेड हो गया। So from this ray to this, ये आपको एरो ऐसा बनाना है। So this is anti clockwise, this is anti clockwise. अब यहां पर देखो कैसा बनेगा, तो यहां पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो ये है, है ना, आंसर्स आने शुरू हुए क्या, 60 डिग्री आ रहा है किसी का, 120 डिग्री आ रहा है। अच्छा जी, चलो इधर आ जाओ। सबसे पहले आप ये देखोगे सर, ये देखोगे कि यहां पर जो है ये आपने बनाया ray, this is extended incident ray. क्या नाम दे रहा हूं बच्चों मैं इसको, एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे। और इस एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे को अगर आप यहां पर देखोगे तो आपने इस तरह से क्या बनाया, दिस इज योर नॉर्मल। ये क्या बनाया बच्चों, this is your normal everyone, है ना। अब अगर ये एंगल 60 डिग्री है तो ये वाला एंगल भी 60 डिग्री होगा। अगर ये 60 डिग्री है तो this angle must be 30 degree. बोलो हाँ या ना? अरे भाई दिस इज नॉर्मल ना, तो टोटल 90 डिग्री तो 30 डिग्री हुआ। सो, अगर रे नॉर्मल से 30 डिग्री पर इंसिडेंट हुआ है तो 30 डिग्री पे ही क्या करेगा सर, रिफ्लेक्ट होगा। तो ये 30 डिग्री पर क्या कर गया, रिफ्लेक्ट कर गया। दिस एंगल इज 30 डिग्री, ये रिफ्लेक्टेड रे है। तो ये वाला एंगल देखो यहां पर कैसा घूम रहा है बच्चे, कैसा घूम रहा है, एरो क्लॉकवाइज आ रहा है। एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे से रिफ्लेक्टेड रे की तरफ बनाना होता है। सो यहां पर आप डेल्टा को बोलेंगे sir 180 minus twice times of 30 degree, again this is coming out to be 120 degree, but this time it is clockwise, this time it is clockwise, isn't it? Yes और नो? 60 कैसे आ रहा है भाई, 60 कैसे आ रहा है, 60 कितने लोगों को 60 आ रहा है? हाँ, क्या सोच रहे हो, क्या सोच रहे हो? बेसिक मैथमेटिक्स है, थोड़ी सी गुणा जोड़ भाग घटाओ और सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। यस, अंडरस्टूड, आया मजा? ठीक है। अच्छा, कितने ऐसे लोग हैं जिनको ऑप्टिक्स डिफिकल्ट लग रहा है? अब मैं थोड़ा सा आप लोगों से बात कर लेता हूं, है ना, काफी देर हो गई है। कितने ऐसे लोग हैं जिनको ऐसा लग रहा है कि सर ऑप्टिक्स डिफिकल्ट है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से ही शुरू होना चाहिए था? How many of you are thinking कि सर ऑप्टिक्स डिफिकल्ट है? कितने बच्चे? थोड़ा इजी है, यस, अच्छा सिंपल है। देखो आपने टेंथ में ऑलरेडी पढ़ रखा है, बस थोड़ा सा एडवांसमेंट करना है। टेंथ में ऑलरेडी पढ़ रखा है, थोड़ा सा एडवांसमेंट करना है, ठीक है। Yes, it is really very easy, है ना, हाँ, और जब ये जो टफ, जो दिमाग में जिसकी पिक्चर टफ बनी हुई है ना, दिमाग में जिसकी पिक्चर टफ बनी हुई है, अगर वो आसान हो गया तो आप ये मान के चलिए कि आपका ट्वेल्थ का पूरा पूरा सिलेबस आपके लिए एकदम हलवा हो जाएगा। ठीक है, चलो और क्वेश्चन कराते हैं आपको, थोड़े से और क्वेश्चन कराते हैं। अरे गाइस रेडी? चलो अब यहां पर आपको यह बोला कि सपोज ये हॉरिजॉन्टल है और हॉरिजॉन्टल से किसी एंगल पर 30 डिग्री पर यहां पर मिरर रखा हुआ है। कितने पर बच्चों? 30 डिग्री पर यह रखा हुआ है, थीटा इज इक्वल टू 30 degree पर यह रख दिया हमने। ठीक है, अब कंडीशन ये है, कंडीशन ये है कि ये जो हॉरिजॉन्टल है, कंडीशन क्या है बच्चों सुनिएगा जरा, कंडीशन ये है कि ये जो हॉरिजॉन्टल है, इस हॉरिजॉन्टल से यहां पर 10 डिग्री पर इस एंगल को 10 डिग्री पर, कितने पर बच्चों 10 डिग्री पर हमने इंसिडेंट किया इस रे को 10 डिग्री पर, हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर। सवाल जरा बढ़िया वाला है, 10 डिग्री पर। ठीक है, तो आपसे पूछा एंगल ऑफ डेविएशन क्या होगा। Come on come on, pen और पेपर अगर लेकर बैठे हो तो सवाल बहुत जल्दी कर पाओगे, और अगर पेन और पेपर नहीं है तो फिर बस स्क्रीन को देखते रह जाओगे। पेन और पेपर लेकर बैठे हो, पेन और पेपर लेकर बैठे हो एवरीवन, राइट जी, है ना? नहीं नहीं, बिल्कुल भी डिफिकल्ट टू सॉल्व न्यूमेरिकल बिल्कुल नहीं होगा। एक्सटेंसिव प्रैक्टिस करेंगे बच्चों में स्पेशल क्लासेस पर, ठीक है, पूरा शेड्यूल दूंगा मैं आपको स्पेशल क्लासेस पर। जैसे जैसे टॉपिक्स खत्म होते जाएंगे, मैंने शेड्यूल में आपको एक बात नहीं बताई अभी, जैसे जैसे हमारे टॉपिक्स खत्म होते जाएंगे उन टॉपिक्स पर स्पेशल क्लास में हम प्रैक्टिस करेंगे, एक्सटेंसिव प्रैक्टिस। जैसे जब हमारा प्लेन मिरर पूरा हो जाएगा तो प्लेन मिरर के ढेर सारे सवाल कर लेंगे, मैं खुद आपसे करवा दूंगा। बस आपको उस स्पेशल क्लास में आना है और उस स्पेशल क्लास के लिए आपको, अ, Unacademy का लर्निंग प्लेटफॉर्म डाउनलोड करके आपको मेरी प्रोफाइल को क्या कर लेना है, फॉलो कर लेना है, ठीक है, यस। चलो अब अगर ये 10 डिग्री है, सबसे बड़ी बात, अगर ये 10 डिग्री है तो स-, यहां पर क्या होगा सर, यहां पर ये होगा sir, this angle will be, है ना, ये 10 डिग्री है, ये 10 डिग्री है, ये वाला 30 डिग्री है, तो 30 प्लस 10 40 हो गया, 90 में से 40 गया तो ये 50 डिग्री होगा। अगर ये 50 है नॉर्मल के साथ, अगर ये 50 है तो यहां पर आपका रिफ्लेक्टेड रे भी कितने पर जाएगा बच्चों, 50 पे ही जाएगा। और अगर ये रिफ्लेक्टेड रे भी 50 पर गया तो एंगल ऑफ डेविएशन कितना हो जाएगा, 180 minus twice times of angle of incidence बच्चों, यानी कि 180 माइनस 100, और अगर आप देखोगे तो 80 डिग्री आया। Now what about the direction? What about the direction? Sir, ये एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे है एवरीवन। अगर किसी को अभी भी दिक्कत है तो let's have a look, extended incident ray है। इस एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे से अगर आप यहां पर एरो बनाएंगे तो ये आपका डायरेक्शन कैसा बनेगा, ये बनेगा बच्चों एंटी क्लॉकवाइज। कैसा बनेगा दोस्तों, anti clockwise, isn't it?
बना एंटी क्लॉकवाइज, सबको क्लियर हो गया, सबको क्लियर हो गया। क्लॉक एंटी क्लॉक का चक्कर समझ में आया। किसी भी तरह का सवाल होगा अब आप बना दोगे। गिव मी थम्स अप फटाफट से, गिव मी थम्स अप। चलो तो अब हम बात करते हैं बच्चों types of object. Types of object देखो दो तरह के ऑब्जेक्ट होते हैं, है ना, जिसकी इमेजेस हमें बनानी है। तो एक होता है रियल ऑब्जेक्ट। रियल ऑब्जेक्ट हमेशा जो इंसिडेंट रेज है वो डाइवर्जिंग दिखेगी। अगर ऑब्जेक्ट आपका क्या है बच्चों, रियल है, जिसे हम देख पा रहे हैं, जैसे हम रियल ऑब्जेक्ट है, और हम जब शीशे के सामने जाकर खड़े होते हैं तो हमारी इमेज जो बनती है वो वर्चुअल होती है। इमेज क्या बनती है बच्चों, वर्चुअल। ये माउस रियल है, it is exist in reality. आप अगर इसको मिरर के सामने रखोगे तो वो क्या बनाएगा, इमेज इसकी वर्चुअल इमेज बनाएगा। तो अगर यहां पर देख रहे हो डाइवर्जिंग इंसिडेंट रेज है, डाइवर्जिंग का मतलब सोर्स से ऐसे फैल रही है, सोर्स के पास से ऐसे गुस्सा होके बोले नहीं बात करना तुमसे, से नाराज होके ऐसे फैल के जा रही है, ठीक है। सो डाइवर्जिंग इंसिडेंट रेज है रियल ऑब्जेक्ट के लिए। वर्चुअल ऑब्जेक्ट की अगर आप बात करोगे तो जो इंसिडेंट रेज है वो कन्वर्जिंग होगी। इंसिडेंट रेज कैसी होंगी बच्चों, कन्वर्जिंग। देखो ये इमेज रियल बन रहा है लेकिन ऑब्जेक्ट वर्चुअल हो गया। ऐसा लग रहा है कि रेज यहां जा, यहां से आ रही है, है ना। अगर इन रेज से पूछोगे तो लगेगा कि मैं इस ओ से आ रहा हूं। So this O is virtual. When rays are कैसी बच्चों, ध्यान रखेगा, जब आपकी इंसिडेंट रेज कन्वर्जिंग होगा ऑब्जेक्ट आपका वर्चुअल होगा। ऑब्जेक्ट कैसा होगा बच्चों, वर्चुअल। रियलिटी में रे नहीं निकल रही है। In reality rays are not coming from O, वो कहीं और से आ रही है, लेकिन हमने ज्योमेट्री लगा ली, हमने उनको एक्सटेंड करा के एक पॉइंट पे मिला लिया और हम ऐसा मान रहे हैं rays are coming from this point. तो ये पॉइंट वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा। बस इतना ध्यान रखना, डाइवर्जिंग तो रियल, कन्वर्जिंग तो यहां पर वर्चुअल बच्चों। अगर यहां पर उल्टा कर दो आप, ठीक है, अगर आपकी जो रिफ्लेक्टेड रेज हैं वो कन्वर्जिंग हो, रिफ्लेक्टेड रेज है ना, जैसे यहां से रियल ऑब्जेक्ट से निकली, बीच में लेंस लगाया, ये रेज यहां से रिफ्लेक्ट होके मिल रही है, या रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअल में मिल रही है। जैसे अगर आप मिरर की बात करोगे, ये आपका कॉन्केव मिरर टेंथ में आपने पढ़ा था, ये वाली रे, ये वाली रे किसी दूर ऑब्जेक्ट से आ रही है and these rays are going to meet at a particular point, जिसको हम फोकस कहते हैं। तो ये रियलिटी में मिल रही है, rays are meeting in reality. तो जब कन्वर्जिंग रिफ्लेक्टेड रेज होंगी बच्चों, जब कन्वर्जिंग रिफ्लेक्टेड रेज होंगी तो इमेज आपका रियल होगा, इमेज आपका रियल होगा। और जब डाइवर्जिंग रिफ्लेक्टेड रेज होंगी तो आपका जो इमेज है वो कैसा होगा, वर्चुअल होगा, जो हमारा बनता है।
जब हम शीशे के सामने खड़े होते हैं ना, प्लेन मिरर के सामने, है ना, सुबह सुबह भाई हमने देखा कि चलो यार ठीक ठाक है, मतलब है ना, ठीक ठाक है। तो जब हम वहां खड़े होते हैं सामने, वो जिसे आप देख रहे हैं अपनी कॉपी, वो वर्चुअल इमेज है, क्योंकि वहां पर रेज डाइवर्जेंट फॉर्म में इंसिडेंट होती है और कन्वर्ज होती है। यहां पर कैसे बच्चों, तो ये इस तरह से कन्वर्जिंग फॉर्म में जा रही है। तो वर्चुअल इमेज के लिए रेज कन्वर्जिंग और रियल इमेज के लिए आप यहां पर देख सकते हैं, देखो रियल ऑब्जेक्ट ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। अब दो बातें हमने पढ़ी, वर्चुअल इमेज, वर्चुअल इमेज के लिए डाइवर्जिंग है और रियल इमेज के लिए कैसा हो जाएगा बच्चों, कन्वर्जिंग है। दोनों मत बनाकर दिखा दिए मैंने, है ना। रियल इमेज के लिए कैसा हो जाएगा सर, कन्वर्जिंग हो जाएगा। कैसा हो जाएगा सर, कन्वर्जिंग हो जाएगा। इज दैट क्लियर एवरीबॉडी, है ना। देखो यार थोड़ा सा तो हंट ट्राई किया मैंने, है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से शुरू ना करके ऑप्टिक्स से शुरू करना और फिर ऑप्टिक्स को समझाना, ये वाकई में मैंने काम तो थोड़ा सा उल्टा किया है, लेकिन उल्टा काम इसलिए किया बिकॉज आप लोगों को बेनिफिट मैक्सिमम करा सकूं बच्चों। टफ चैप्टर को पहले फिनिश करना और विजुअलाइजेशन के साथ आटे से हम लाइट का एक्सपेरिमेंट कर लिए भाई साहब। लॉकडाउन में कहीं आना जाना नहीं, कुछ खरीद के लाना नहीं, है ना, बस फोन का कैमरा, उसकी लाइट और आटा, और हमारा लाइट का डेमोन्स्ट्रेशन कंप्लीट हो गया, डन हो गया। हम घर पे बैठकर ये सारी चीजें कर सकते हैं, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग बच्चों, ठीक है। सो जस्ट बस stay tuned with me every day at 5 PM, I am guaranteed you आप ऑप्टिक्स में सुपीरियर होंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन पर बात करते हैं। जो कुछ भी हमने अभी सीखा उसी की थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं बच्चों, ठीक है। जो कुछ भी सीखा उसकी थोड़ी सी क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। So a point source of light is placed in front of a plane mirror. Point source, point source of light is placed in front of plane mirror. देखो ये प्लेन मिरर है और प्लेन मिरर के सामने अगर आपने एक पॉइंट सोर्स ऐसा रख दिया, ठीक है, all the reflected rays meet at a point when produced backward, ठीक है, only the reflected rays close to the normal meet at the point produced backward, only the reflected rays making a small angle with the mirror meet at the point when produced backward. Light of different colors make different images. देखो क्या होगा, ये एक रे गई, टकरा के वापस आई, तो यहां पर आप एक्सटेंड करके आगे कर दो, फिर ये दूसरी वाली रे, ऐसी तीसरी वाली रे, ऐसी चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, चाहे जितनी रेज आप इंसिडेंट करोगी, सारे के सारे इंसिडेंट रेज एक ही पॉइंट पर जाकर मिलेंगे बच्चों, एक ही जगह पर जाकर मिलेंगे। तो आप यहां पर ऑप्शन ए ट्राई करेंगे बच्चों। ऑप्शन कौन सा लगेगा, ए वाला यहां पर सही जाएगा। आया मजा?
यस, ये मिरर से रिलेटेड सवाल था। अब ये हम कंप्लीट करते हैं, टेबल को कंप्लीट करते हैं। देखो थोड़ा सा रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। इंसिडेंट रेज, किसकी बात हो रही है? इंसिडेंट रेज की। अगर इंसिडेंट रेज डाइवर्जिंग है, है ना, इंसिडेंट रेज कैसी बच्चों? डाइवर्जिंग है, तो जो आपका ऑब्जेक्ट है वो कैसा होगा? ऑब्जेक्ट आपका कैसा होगा बच्चों? ऑब्जेक्ट आपका रियल होगा, है ना। डाइवर्जिंग अगर इंसिडेंट रेज है, इंसिडेंट रेज अगर डाइवर्जिंग है तो ऑब्जेक्ट कैसा होगा दोस्तों? ऑब्जेक्ट हमारा रियल होगा। इंसिडेंट रेज अगर कन्वर्जिंग है तो हमारा ऑब्जेक्ट कैसा होगा? ऑब्जेक्ट वर्चुअल होगा। यस और नो? देखो रिवाइज हो गया, टेबल भी कंप्लीट हो गई, रिवाइज भी हो जाएगा। रिफ्लेक्टेड रेज अगर कन्वर्जिंग है तो हम लिखेंगे सर रियल इमेज होगा। रियल इमेज कब होगा बच्चों? जब रेज कन्वर्जिंग है। कौन सी? रिफ्लेक्टेड। और अगर डाइवर्जिंग है तो आप लिख दोगे सर वर्चुअल होगा, वर्चुअल इमेज होगा। खत्म कहानी, टेबल कंप्लीट, रिवीजन डन। ये हो गया हमारा काम भैया। ऐसे ही हम चार्ट्स बना बनाकर पढ़ेंगे सर, ऐसे ही हम चार्ट्स बना बनाकर पढ़ेंगे सर। सवाल आएगा उसको भी देख लेंगे भाई, क्या ही हमारे सामने टिकेगा। A virtual image is formed by plane mirror. Plane mirror क्या कर रहा है? वर्चुअल इमेज बना रहा है। वर्चुअल इमेज, अच्छा वर्चुअल इमेज तो तब बनती है जब हमारे पास क्या होगी? रेज डाइवर्जिंग होगी, ठीक है। So when the pencil of light is incident on the mirror, then the incident pencil on the mirror is, बच्चों यहां पर incident pencil on the mirror is diverging because image कैसी है आपकी? इमेज कैसी है? वर्चुअल है। तो वर्चुअल इमेज अगर है तो इंसिडेंट पेंसिल पूछ रहा है, यानी कि ऑब्जेक्ट से आने वाली रेज, तो वो तो कैसी होगी? डाइवर्जेंट होगी। रियल ऑब्जेक्ट होना चाहिए ना, तो, तो उसकी इमेज वर्चुअल बनेगी। रियल ऑब्जेक्ट का इमेज वर्चुअल बनेगा। पेंसिल का मतलब क्या है? अगर किसी को यह दिक्कत हुआ है कि सर पेंसिल, देखो इस तरह की बहुत सारी बंडल ऑफ लाइट को ना हम पेंसिल कहते हैं। इस तरह की बहुत सारी बंडल ऑफ लाइट को हम क्या कहते हैं बच्चों? पेंसिल कहते हैं। तो ये जो पेंसिल जिसे आप देख रहे हैं ये कन्वर्जिंग पेंसिल है। ये कैसी है बच्चों? This is your converging pencil, this is your converging pencil. और ये यहां पर जो आप देख रहे हैं, ये जो यहां पर आप देख रहे हैं, this is your diverging pencil. ये जो पेंसिल आप देख रहे हैं, this is your diverging pencil, DP, ठीक है। सो इसको कहते हैं बच्चों pencil. Bundle of light, bundle of light इस तरह से कन्वर्ज और डाइवर्ज होना, इसे पेंसिल, क्योंकि जो इसका शेप है दिखने में ये पेंसिल जैसी नजर आती है, ठीक है। चलो ये एक छोटू सा होमवर्क है, आप सब लोग कर लोगे। Do let me know in the comment section कि आंसर आया या नहीं आया बच्चों, राइट। होमवर्क नंबर 1 आज की क्लास का। चलो आगे बढ़ते हैं, और क्या चीजें हमारे पास है। इमेज ट्रेसिंग बच्चों, इमेज फॉर्मेशन, प्लेन मिरर किस तरह से इमेज को फॉर्म करता है, हम उसकी बात करते हैं। अगर यहां कहीं ऑब्जेक्ट है तो उसका जो इमेज बन रहा है वो कैसे है। What if I bring this object here, so ये इमेज क्या करेगा, इधर आएगा या उधर जाएगा।
What if I bring this object upside, तो ये इमेज भी ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, ये सब हमें समझना है। प्लेन मिरर के सामने हम लोगों ने खड़े रहकर बहुत नाटक नौटंकी करके देखा हुआ है। प्लेन मिरर के सामने ऐसे हाथ खड़ा करते हैं, ठीक है, ऐसे आगे जाते हैं पीछे आते हैं। अभी दिखाने वाला हूं क्वेश्चंस में, मैंने सब कुछ पिक्चर्स लेकर अटैच किया हुआ है। जो कंटेंट डेवलप होता है ना बच्चों, वो ऐसे ही नहीं होता है, बहुत सारी चीजें उसमें लगती है। इमेज फॉर्मेशन की हम बात करते हैं बच्चों, चलो फटाफट से। तो ये यहां पर आपके पास क्या हो गया, प्लेन मिरर हो गया। ये आपके पास क्या हो गया बच्चों, प्लेन मिरर हो गया। इस प्लेन मिरर को हमने यहां पर किसी सरफेस पे ऐसे रखा हुआ है and this plane mirror is in the Y Z plane. बच्चों ये कौन से में होगा, ये आपका वाई जेड प्लेन में रखा हुआ है, ठीक है, वाई जेड प्लेन में। वाई तो दिख रहा है, जेड नजर नहीं आ रहा। यहां कहीं कोई ऑब्जेक्ट है, यहां कहीं कोई ऑब्जेक्ट है which is at a distance of x. बच्चों कितने डिस्टेंस पर है, एक्स डिस्टेंस पर फ्रॉम मिरर इटसेल्फ। अब देखना, अगर ये एक्स डिस्टेंस पर है, यहां से एक रे जो है मिरर के ऊपर इंसिडेंट होगा, a ray which is going to incident over the mirror, ये इंसिडेंट रे है। यहां पर एक एंगल बनेगा बच्चों, इंसिडेंट रे का क्या बनेगा सर, एक एंगल बनेगा, समझिएगा, एक एंगल बनेगा, लेट अस सपोज थीटा। कितना एंगल बना बच्चों, थीटा। अब ये जो थीटा एंगल बना, ये जो थीटा एंगल बना, इसी सेम एंगल पर रे क्या करनी चाहिए, रिफ्लेक्ट करनी चाहिए, करेगी भैया। थीटा एंगल पर अगर इंसिडेंट हुआ तो थीटा एंगल पर रिफ्लेक्ट करेगा। This is your incident ray, this is your incident ray, this is your reflected ray. अब आप इस रिफ्लेक्टेड रे को क्या करेंगे, रीट्रेस बैक करेंगे, ऐसे पीछे की तरफ आप इसको ट्रेस करेंगे, ठीक है। और जब आपने इसको पीछे की तरफ ऐसे ट्रेस किया, ये यहां आकर मिल रहा है, तो ये भी इंसिडेंट था और यही रिफ्लेक्टेड था। रिफ्लेक्टेड को जब आपने ट्रेस किया तो ये दोनों यहां आके मिले। ये दूरी कितनी है ये हमें पता लगाना है। Let us suppose that this x prime, let us suppose that ये वाली वैल्यू क्या है बच्चों, एक्स प्राइम है, हमें नहीं पता। टेंथ स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स है, लगा सकता हूं, ठीक है। चलो ये एक्स है, ये एक्स प्राइम कितना है नहीं पता, लेकिन ये कॉमन साइट है जिसे हम वाई कह सकते हैं, height of this mirror we know, ये वाई हमारे लिए हो गया, ठीक है। अगर ये थीटा है सो वी कैन डेफिनेटली से कि ये भी थीटा होगा, ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा ना। जब कोई दो ट्रायंगल हो बच्चों, जब दो ट्रायंगल हो जिनमें एक हाइट कॉमन हो, ठीक है, एक हाइट कॉमन हो, अगर ये एंगल, ये वाला एंगल अगर थीटा है so this angle is also theta, और अगर ये थीटा हो गया तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा बच्चों। Alternate equal angle, alternate equal angle, ninth standard में सारी थ्योरम्स पढ़ी है आपने, ठीक है। सो अब मैं क्या बोलने जा रहा हूं, दो अलग-अलग ट्रायंगल्स आपके पास हैं, इन दो अलग-अलग ट्रायंगल्स में एक एंगल और एक साइड कॉमन है बच्चों, इसके लिए भी y है, इसके लिए थीटा, इसके लिए भी थीटा। इन दोनों ट्रायंगल को हम कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल या सिमिलर ट्रायंगल, ऐसी प्रॉपर्टी हम कहते हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली यहां पर x क्या होगा बच्चों, is equal to x prime होगा। X is equal to क्या होगा बच्चों, x prime होगा। The only difference is, the only difference is कि अगर आप मिरर के सामने 5 सेंटीमीटर खड़े हो तो आपकी इमेज मिरर के पीछे 5 सेंटीमीटर पर बनेगी। That is the only difference, that is the only difference. Mirror के सामने अगर आप 5 सेंटीमीटर आगे खड़े हो तो आपकी इमेज मिरर के पीछे 5 सेंटीमीटर पर बनेगी, बस यही डिफरेंस है, नथिंग एल्स, ठीक है। इतना क्लियर हो गया सब लोगों को, यहां तक बात समझ में आ गई, किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत? ठीक है, यस। तो यहां पर आप एक बात देखते हैं सर, है ना, इमेज डिस्टेंस, है ना, क्या देखेंगे बच्चों, इमेज डिस्टेंस जो है, इमेज डिस्टेंस, और बेसिकली ये मेजर्ड किया जाता है फ्रॉम कहां से, मिरर से, तो मैं इसे कहूंगा image displacement is equals to, या magnitude of image displacement is equals to object displacement. Distance और डिस्प्लेसमेंट में थोड़ा सा डिफरेंस होता है बच्चों, और मेरे ख्याल से ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। What I can say is, और, और else I can write x prime is equals to minus x. Minus sign क्यों? X is equals to minus x. Why minus sign? Minus sign indicate करता है, minus sign indicates, ठीक है, image and object are opposite to each other with respect to mirror. बच्चों ये कहां से मेजर किया गया? X और x prime दोनों मिरर से मेजर किया गया है। Negative sign indicates x prime is in opposite side, is in opposite side of mirror. Mirror से दूसरी तरफ होने की वजह से हम माइनस साइन यूज करते हैं, दैट्स इट। इतना अगर आपको क्लियर हो गया तो बात आगे बढ़ाई जा सकती है, तो फिर सारी चीजें चर्चा में आगे बढ़ाया जा सकता है। आगे बढ़े बच्चों, थम्स अप करते हो, राइट, प्यारे प्यारे हार्ट्स ड्रॉ होते हैं, ठीक है जी। हाँ, ray optics का डेली एक लेक्चर होगा, टाइमिंग 5 से 6:30 बता दिया। 29 अप्रैल को ray optics डन बच्चों, 29 अप्रैल को ray optics डन हो जाएगा, पूरी तरह से खत्म कर देंगे हम इसे, ठीक है। चलो सवाल है आपके सामने, रीड करिए। It is desired to take a photograph the image of an object placed at the distance of 3 metre from the plane mirror. बच्चों जितना अभी तक पढ़ा उसका डायग्राम बनाने की कोशिश करो। एक प्लेन मिरर है, प्लेन मिरर से 3 मीटर दूरी पर, कितनी दूरी पर बच्चों? प्लेन मीटर, प्लेन मिरर से 3 मीटर की दूरी पर, 3 मीटर की दूरी पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। इस ऑब्जेक्ट की इमेज का फोटो लेना है। किसका फोटो लेना है? ऑब्जेक्ट की इमेज का। अब आगे क्या लिखा है? The camera which is at a distance of 4.5 metre from the mirror. अब मिरर से कैमरा कहां पर है बच्चों? ये कैमरा का पोजीशन है, ये कैमरा का पोजीशन है, which is at a distance of 4.5 metre from the mirror. तो बोल रहा है should be focused at a distance of, किसका फोटो लेना है? किसका फोटो लेना? ऑब्जेक्ट का नहीं। ऑब्जेक्ट का लेना होता तो 1.5 पर फोकस करता, अगर ऑब्जेक्ट का लेना होता तो 1.5 पर फोकस करता। मुझे लेना है इमेज का फोटो। इमेज का फोटो यहां पर कितनी दूर बनेगी बच्चों? इमेज 3 मीटर पर अगर ऑब्जेक्ट है तो 3 ही मीटर पर इसका क्या बन जाएगा सर? इमेज बन जाएगा। So this is also 3 metre. अब अगर आप यहां पे कैमरा रखे हो तो कैमरा 4.5 प्लस 3 यानी कि 7.5 मीटर पर आपको फोकस कराना पड़ेगा। 7.5 मीटर पर आपको फोकस कराना पड़ेगा। Is that clear? Clear to everybody, है ना? ऑब्जेक्ट, अगर ऑब्जेक्ट का फोटो खींचना होता तो इसी क्वेश्चन में अगर मुझे ऑब्जेक्ट का फोटो खींचना होता तो, तो ऑब्जेक्ट का अगर आपको फोटो खींचना होता तो आप 1.5 पर फोकस करते। ऑब्जेक्ट के फोटो के लिए आपका फोकस 1.5 पर होता। आपको तो इमेज का फोटो खींचना है। अगर इमेज का फोटो खींचना है तो भाई इमेज कहां बना? 3 मीटर मिरर के पीछे बना। तो मैं यहां से कैमरे को फोकस करके और उसका फोटो खींच लूंगा बड़ी आसानी से। Is that clear everybody? यहां तक बात समझ में आ जाती है। अच्छा, अब एक बहुत जनरल सी बात करते हैं, उसको जरा सुनिएगा, है ना, बहुत जनरल सी। ये यहां पर क्या है? ये मेरे पास मिरर है, ठीक है, ये मेरे पास एक मिरर है बच्चों, प्लेन मिरर, और आप मुझे करेक्ट रिप्रेजेंटेशन बताओगे, ठीक है। यहां पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, यहां पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, let us suppose that O, और वो जो ऑब्जेक्ट है वो एक्स दूरी पर रखा है। कितनी दूरी पर बच्चों? एक्स दूरी पर। तो इसका इमेज यहां पर एक्स दूरी पर बना दूं मैं, क्या ये सही है? क्या ये सही है? ये इमेज मैंने इसका एक्स डिस्टेंस बना दिया दूर। Is it okay? Is it okay? ये सही होगा या ये गलत है? Is it okay? मैंने क्या किया, मैंने क्या किया है ना, मिरर है मेरे पास ऐसा, ठीक है, दिस इज प्लेन मिरर, ये प्लेन मिरर है, और इस मिरर को आपने क्या किया, इसके सामने एक्स डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट है और आपने एक्स पर इसकी इमेज बना दी। क्या ये सही है?
Many of you are writing yes and many of you are writing no. No वाले बच्चों को बधाइयां, यस वाले बच्चे इधर देखो जरा। एक्चुअल में जब आप मिरर से, जब आप मिरर से डिस्टेंस की बात करते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की या इमेज डिस्टेंस की, तो वो मिरर से परपेंडिकुलर होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए बच्चों? It must be perpendicular to mirror. यानी कि अगर ये डिस्टेंस डी है तो इसका इमेज भी कहां पर बनेगा बच्चों? इसका इमेज भी बनेगा डी डिस्टेंस इस तरफ, डी डिस्टेंस इस तरफ। This is the correct explanation, ये वाला गलत है, राइट? ऑलवेज प्लेन मिरर के केस में, in case of plane mirror, the object and image will be lying on the line which is perpendicular to the mirror. बच्चों, जो लाइन परपेंडिकुलर होती है मिरर से, हमेशा आपका ऑब्जेक्ट और इमेज उसी लाइन पर लाई करेगा। ये एक नोट पॉइंट था जिसको मैंने एक्सप्लेन किया डायग्राम की मदद से। अब इसको लैंग्वेज में आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, लैंग्वेज में आप लोग लिख लीजिएगा कि जो ऑब्जेक्ट और इमेज है वो हमेशा प्लेन मिरर से जो परपेंडिकुलर लाइन होती है उस पर पाया जाता है। इज दैट क्लियर? ठीक है, ठीक है जी, एक बार फिर से समझा देते हैं। देखो क्या होता है कि जो आप यहां पर इस डिस्टेंस की बात कर रहे हो ना, ये जो डिस्टेंस की अभी थोड़ी देर पहले जो आपने प्रूव किया था, थोड़ी देर पहले जो आपने प्रूव किया था कि अगर सर यहां पर ये x है, इफ दिस इज x, तो इस तरफ भी क्या बनता है सर, इस तरफ भी अगर ये ऑब्जेक्ट x पर रखा है तो इमेज भी x पर बनता है। ये कब पॉसिबल है? ये संभव है जब आप यहां पर इन डिस्टेंसेस को मिरर से परपेंडिकुलर ले रहे हो। This angle is 90 degree, this angle is also 90 degree बच्चों, 90 डिग्री पे ही संभव है। मतलब कि अगर आपने ये कर दिया, मान लीजिए this is the mirror that you have, this is the mirror that you have, और यहां पर मान लीजिए आपने क्या किया, यहां पर आपने, यहां पर आपने एक ऑब्जेक्ट रख दिया ऐसे, ठीक है, ऑब्जेक्ट रख दिया एक्स डिस्टेंस पर ऐसे, बिल्कुल यही वाला एक्सप्लेनेशन। और आपने अगर इधर बना दिया कि सर एक्स डिस्टेंस पर यहां मुझे क्या मिल जाएगा, इसका इमेज मिल जाएगा सेम एक्स डिस्टेंस पर, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। इस मिरर से परपेंडिकुलर लाइन पर होना चाहिए। ये जो कहानी है x is equal to x prime, this is valid along the direction perpendicular to the mirror. मैं भी लिख भी देता हूं बच्चों, x prime is equal to x, ये कहां पर है, valid, valid only, only along, along a line, कहां पर, परपेंडिकुलर टू मिरर। जो मिरर से परपेंडिकुलर होगा, जो मिरर से लाइन परपेंडिकुलर होगा उसी लाइन पर यह होना चाहिए, अदरवाइज नहीं। तो ये गलत है बच्चों। सही क्या होगा, सही होगा अगर आप एक लाइन यहां पर ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं, let us suppose this is D, तो दिस इज आल्सो डी, ये यहां पर इमेज बनाएगा बच्चों, ये यहां पर इमेज बनाएगा, ठीक है। आया बात समझ में? थम्स अप करते हो, आप क्लियर हैं?
सबको क्लियर है? कोई भी बच्चा जिसको कंफ्यूजन है, दिक्कत है, परेशानी है, नहीं, सबको क्लियर समझ में आ गया? चलिए 6:30 से क्लास होगी सीप मैम की, तब तक हमारी क्लास अभी चलती रहेगी बच्चों, है ना। अब यहां पर जब हम इमेज फॉर्मेशन की बात करते हैं, यहां पर लेटरल इन्वर्शन आपको मिलेगा। कैसा मिलेगा? लेटरल इन्वर्शन। जैसे जब आप शीशे में, जब आप शीशे में जाकर अपना हाथ उठाएंगे तो अगर आपने सीधा हाथ उठाया तो आपकी इमेज को जब आप देखोगे तो ऐसा लगेगा कि यार उल्टा हाथ उठाया हुआ है। तो ये लेटरल इन्वर्जन है, केवल इतना फर्क आता है। P जो है वो Q नजर आएगा, जो Q है वो P नजर आएगा। That is the lateral inversion बच्चों। जैसे यहां पर देखो, यहां पर ये टोपी ऐसी थी, है ना, ये प्लेन मिरर से, जो विंडो का मिरर है उससे रिफ्लेक्शन के बाद टोपी ऐसी नजर आ रही है, लेटरल इन्वर्ज हो गया बच्चों, ठीक है। जो यहां पर P होगा, जो यहां पर क्या होगा, जो यहां पर P होगा, यहां का P इस तरफ आपको Q बन के दिखेगा, यहां का P यहां पर Q नजर आएगा, इसको लेटरल इन्वर्जन कहते हैं। और डायग्राम दिखाता हूं, और आपको डायग्राम दिखाता हूं और क्लियर होगा। यहां देखो, अगर आपने राइट हैंड थंब रूल या कुछ भी ऐसे, मान लीजिए आपने मिरर के सामने जाकर ऐसे हाथ खड़े करना है ना, मिरर के सामने अपने घर में आईने में चेक करना जरूर आज, है ना। जितनी भी एक्टिविटीज, जितने भी टास्क मैं आपको यहां पर क्लास में देता हूं, आप परफॉर्म जरूर करेंगे। या तो टेलीग्राम पर you let me know, Telegram पर एट सिंह महेन, ठीक है, टेलीग्राम पर you can connect with me अगर पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो बच्चों। ये मेरा टेलीग्राम का आईडी है एट सिंह महेन, ठीक है। तो या तो आप मुझे यहां पर मैसेज करके बता सकते हो कि भैया आज का टास्क कंप्लीट है, और किसी भी तरह की क्वेरीज या किसी भी तरह की दिक्कत हो तो वो भी पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर भी you can connect with me, official Mahendra Singh, अगर आप सर्च करेंगे ऑफिशियल mahendra singh के नाम से मिल जाएगा। हेलो फिजिक्स पर तो मैं आपके साथ कनेक्टेड रहता ही हूं, ठीक है। अब यहां पर देखो, ये सही है, इस तरफ आपने लिखा हैंड और इस तरफ आपको उल्टा दिख रहा है, इधर लिखा आपने हैंड और इस तरफ आपको उल्टा दिख रहा है, तो इसको कहते हैं लेटरल इन्वर्जन। ये यहां पर बीच में शीशा होगा, ये बीच में मिरर होगा, तो इसने मिरर ने पूरी कहानी को पलट दिया बच्चों, ठीक है। चलो अब यहां पर एक सवाल है, सवाल है आपके सामने, read this question carefully and फिर इसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। Which of the following letters do not surface lateral inversion? किनमें से लेटरल इन्वर्शन नहीं होगा? सरफेस का लेटरल इन्वर्शन यानी कि जो जी है वो उल्टा जी ना दिखेगा, जो ई है वो उल्टा ई ना दिखेगा। इसमें से कौन सा ऐसा लेटर है? एच जी ए है, एच ओ एक्स है, वी ई टी है या वाई यू एल है? वेरी गुड, वेरी गुड, सही जा रहे हो, बिल्कुल सही जा रहे हो। ये होगा बच्चों एच ओ एक्स। क्या होगा? H O X. Yes, यस, इसका लेटरल सरफेस का इसका do not surface lateral inversion. कैसे? चलो यहां पर देख लो, है ना। देखो यहां पर जो एच ओ एक्स है, जैसा एक्स यहां है वैसा ही एक्स यहां है। हाँ भाई ये बात तो है, प्लेसिंग का डिफरेंस तो आएगा। ये बीच में मिरर है, यहां पर बीच में क्या है बच्चों, मिरर है, है ना। ये मेहनत होती है देखो कंटेंट की। Unacademy NEET के यूट्यूब चैनल को क्यों कहा मैंने कि सब्सक्राइब करके फिजिक्स की अगर तुम्हें चिंता है, फिजिक्स में अगर तुम्हें परेशानी है, भूल जाइए, भूल जाइए। बस क्या करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पांच बजे का रिमाइंडर सेट करके रखो, ये चीजें करा के समझाया जाता है। लेट्स हैव ए लुक बच्चे। एच जी ए, यहां पर देखो एक्स का एक्स है, ओ का ओ है और एच एच जैसा ही दिख रहा है। सरफेस लेटरल इन्वर्शन हुआ ही नहीं। लेकिन मैं जब एच जी ए पे नजर डाल रहा हूं तो एच तो एच है, जी उल्टा हो गया, ए भी यही है, ए भी नहीं बदला, ठीक है, ए भी नहीं बदला। वीईटी, वीईटी का वी उल्टा हो गया, ठीक है, ई उल्टा हो गया, टी का तो टी फिर भी टी ही है, है ना। वाई यू एल में अगर आप देखोगे तो वाई तो वाई है, यू भी यू है, लेकिन एल उल्टा हो गया, समझ रहे हो। तो there are so many such word combination जो बनाकर सवाल में पूछे जा सकते हैं, और ये आपको एक्सप्लेनेशन के लिए, किलर विजुअलाइजेशन के लिए याद रहे लंबे समय तक, इसलिए सारी चीजें कराई जाती हैं। चलो अगला सवाल है एन अननंबर्ड वॉल क्लॉक बच्चों, अननंबर्ड, उसके ऊपर नंबरिंग नहीं है, ठीक है। शोज टाइम कितना, चार बज के पच्चीस मिनट, ठीक है, चार बज के पच्चीस मिनट सैंतीस second. First term represent hour, second term represent minutes and the last term represent seconds. Okay, what time will its image in plane mirror show बच्चों। अगर आपने यहां पर घड़ी बना दी, ठीक है, और यहां पर प्लेन मिरर लगा दिया, तो ये आपकी वॉच है, इस वॉच का यहां पर इमेज बनेगा। तो अगर यहां पर कितनी बज रही है, चार बज के पच्चीस मिनट सैंतीस सेकेंड, तो घड़ी में समय क्या होगा, यहां पर टाइम क्या होगा। दिस इज द क्वेश्चन बच्चों, this is the question. Come on, tenth standard में भी किया था ये सवाल, है ना, याद आ रहा है? टेंथ स्टैंडर्ड में भी किया था, नहीं? Yes, very good very good very good, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो चलो साथियों, यस कीप गोइंग, बहुत खूब बहुत खूब। डी बी, अच्छा डी तो नन ऑफ द अबव है यार, डी तो नन ऑफ द अबव है, हैं? <laughs> D none of the above है। चलो खैर छोड़ो उसे। आपको क्या करना है, इसकी एक टेक्निक है बच्चे, इसकी एक टेक्निक है। कंप्लीट अगर, कंप्लीट अगर मैं देखूं तो यहां पर क्या होता है, यहां पर जब घड़ी के तीनों कांटे आ जाते हैं, है ना, तो बारह बज के है ना, बारह बज के जीरो मिनट कंप्लीट हो जाता है यहां पर, है ना। तो अगर हम इसको ऐसे ले ले, ग्यारह बज के उनसाठ मिनट और साठ सेकंड, इस टाइम में से ये एब्सोल्यूट टाइम हो गया बच्चों बारह बजे का, ठीक है। इस टाइम में से चार घंटे पच्चीस मिनट और सैंतीस सेकंड माइनस कर दो, है ना। वैसे एक तरीका होता है कि एक्चुअल में आप हैंड्स को ड्रॉ करो, एक्चुअल में आप बनाओ कि भाई ये यहां पर चार बजे ये एंड होगा, सैंतीस यानी कि ये आपका तीस हो गया, तो ये पांच हो गया, तो सैंतीस यहां पर आपका बड़ा वाला एंड होगा। फिर यहां पर जो है, अच्छा सैंतीस ये सेकंड वाला एंड हो गया, पच्चीस तो चार पे ही पच्चीस हो जाता है ना, नहीं पांच पे पच्चीस होगा, तो ये यहां पर आपका मिनट वाला एंड हो गया। अब इनका सबका जब तुम इन्वर्शन करोगे, ये वाला इन्वर्शन में यहां दिखेगा, ये वाला इन्वर्शन में इधर दिखेगा, ये वाला इन्वर्शन में सामने दिखेगा, तो बड़ी मेहनत लग जाती है। इससे बेहतर है कि इस टाइम को याद रखो, इसमें से माइनस कर लेते हैं, ठीक है, करें माइनस। देखो टेन में से सेवन जाएगा तो थ्री बचेगा बच्चों, सिक्स में से फोर जाएगा, सिक्स में से फोर जाएगा टू बचेगा, वेरी गुड। नाइन में से फाइव, फोर, फाइव में से टू, थ्री और सात, ग्यारह में से चार जाएगा सात, सात घंटे चौंतीस मिनट तेईस सेकेंड बताएगा, ये समय आ रहा है ऑप्शन सी, ठीक है। दिस इज द कॉन्सेप्ट. ग्यारह बज के उनसाठ मिनट साठ सेकेंड में से जो भी टाइम आपको दिया उसको माइनस कर दीजिए, तो या तो इमेज का टाइम आ जाएगा, और अगर इमेज का टाइम दिया है तो ऑब्जेक्ट का टाइम आ जाएगा, जो भी आपको बोला है, ठीक है। कई बार क्या होता है, सवाल उल्टा कर देते हैं, सवाल ऐसा कर देते हैं कि इमेज का जो टाइम है वो दिया हुआ है, बताओ ऑब्जेक्ट का टाइम क्या होगा। ये देखो यहां पर मैंने दिखाने की कोशिश करी है, है ना, डायग्राम के साथ। तो क्या किया, यहां पर देखो हाथ में वॉल क्लॉक ली, है ना, तो वॉल एक्चुअल में ये मेरे हाथ में है ना, हाँ ये मेरे हाथ में, तो पता लग जाएगा, है ना। तो हाँ मैं बिल्कुल इधर खड़ा हूं, तो this is original, this is original. तो ये एक्चुअल है, ये वाली कैसी है बच्चों, this is actual original. Original में कितना टाइम है, लगभग लगभग दो बजकर कुछ तीस मिनट से थोड़ा सा ज्यादा हो, लगभग ढाई बज रहे होंगे। तो ढाई बजे का टाइम यहां पर कितना दिख रहा है, तो यहां पर देखो ये एक्चुअल तीन होगा, ये नौ होगा, ये दस हो गया, तो दस और ग्यारह के बीच में देखिए साढ़े दस बता रहा है। कितना बता रहा है बच्चों, ऑलमोस्ट साढ़े दस बता रहा है। समझ में आया? एक चीज और है, एक चीज और है, अगर तुम, अगर तुम यहां पर देखोगे तो यहां पर आपको जो सेकंड एंड है वो क्लॉकवाइज रन करता नजर आएगा। घड़ी में जो यहां पर जो सेकंड वाला एंड है वो क्लॉकवाइज चलता नजर आएगा, लेकिन जब तुम यहां देखोगे तो तुम्हें वो एंटी क्लॉकवाइज चलता नजर आएगा। यहां क्लॉकवाइज चल रहा है, यहां एंटी क्लॉकवाइज चलेगा, उल्टा चलता है, ऑपोजिट चलता है, ठीक है। इस डायरेक्शन पर भी सवाल बन सकता है, तो याद रखना कि भाई अगर आपको क्लॉकवाइज रोटेशन दिख रहा है कहां पर, एक्चुअल ऑब्जेक्ट में, तो एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन दिखेगा आपको इमेज में, ठीक है बच्चों, क्लियर है, इजी है ना।
इजी है, मजा आया एवरीवन? चलो फटाफट थम्स अप मिलते हैं, फटाफट थम्स अप मिलते हैं। अच्छा अब चलो ये वाला जो सवाल है बहुत ही प्यारा है और देखते जरा इसको कैसे करते हैं, ठीक है। A mirror is inclined at an angle of theta degree with the horizontal. A ray of light is incident at an angle of incidence theta degree, then the reflected ray makes following angle with the horizontal. Horizontal के साथ क्या एंगल बनाएगा? पहले ये काम करो, हॉरिजॉन्टल बना लो, ठीक है। पहले ये काम, काम क्या करो बच्चों, देखो पूरा का पूरा जब तक तुम ऑप्टिक्स पढ़ रहे हो, जब तक तुम प्लेन मिरर पढ़ रहे हो, सारा का सारा खेल किस बात का है? सारा का सारा खेल है यहां पर किस बात का? तो सारा खेल है ज्योमेट्री का। ये हॉरिजॉन्टल हो गया, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा हो गया। अच्छा ये एंगल अगर थीटा, ये एंगल भी थीटा हो गया। अरे ऑफ कोर्स बात है कि सर इन दोनों के बीच में जब तुम बाइसेक्टर डालोगे, ये 90 माइनस थीटा है तो ये भी 90 माइनस थीटा होगा, है ना। अगर ये नॉर्मल है, ये वाली लाइन, ये मिरर है आपका, ये मिरर है आपका, ये नॉर्मल है, सो बच्चों ये आपका 90 minus theta angle of incidence हुआ, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी तो 90 माइनस थीटा होगा, यानी कि ये वाली लाइन आपकी रिफ्लेक्टेड होगी। और अगर ये रिफ्लेक्टेड है तो एंगल कितना बना रही है, हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल क्या बनाएगी, जीरो। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा none of the above. Correct answer हो जाएगा none of the above. Everyone मजा आया? पीडीएफ हेलो फिजिक्स के टेलीग्राम चैनल पे बच्चों, पीडीएफ हेलो फिजिक्स के टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करिए right now, right away. Telegram download कर लो, आपके लिए बहुत काम आने वाला है, क्योंकि वहीं पर आपके लिए डाउट क्लियरिंग ग्रुप्स बनते हैं, ठीक है, वहीं पर आपको डाउट्स बताए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं और मजेदार सवाल, चलो और मजेदार सवाल, ठीक है। कैसा एक्साइटमेंट है गाइस? चलो, a ray light making an angle 10 degree बच्चों, a ray light making an angle 10 degree with the horizontal is incident on the plane mirror making an angle theta with the horizontal बच्चों। एक लाइन है जो हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर भेजी गई मिरर पर, जो खुद थीटा बना रहा है angle with the horizontal. What should be the value of theta so that the reflected rays goes vertically upward? सवाल समझ में आया? सवाल समझ में आया कि नहीं एवरीवन? सवाल समझ में आया कि नहीं? जीरो कैसे है अनन्या? जीरो बच्चे देखो ऐसा है, आपको ये बोला था कि ये हॉरिजॉन्टल है, ये ग्रीन वाली लाइन क्या है बच्चों, ये हॉरिजॉन्टल है, और यही रिफ्लेक्टेड रे भी है, यही हॉरिजॉन्टल लाइन है और यही रिफ्लेक्टेड रे भी है। उसने पूछा था एंगल विथ हॉरिजॉन्टल, तो रिफ्लेक्टेड रे का एंगल हॉरिजॉन्टल के साथ क्या हो गया, जीरो ना, that is why none of the above. Clear, done. चलो आगे बढ़ते हैं, इसको देखते हैं जरा। अब आपको यह बोला गया है कि भाई दो यहां पर आपके देखो हॉरिजॉन्टल, ये लिया आपने हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर देयर इज अ मिरर, ठीक है, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर देयर इज अ मिरर। और यहां पर भी आपको क्या करना है, आपने हॉरिजॉन्टल बना लेना है, है ना।
इस हॉरिजॉन्टल से सुनना, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी यहां पर आपका थीटा होगा। इस हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर, इस हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर आपको क्या करना है, एक रे भेजनी है। हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर क्वेश्चन में कहा है, I am just following what is being said in the question, क्या कहा गया है बस उसको मान रहा हूं और आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। अब देखो जरा, अब क्या होगा, ये यहां पर एक नॉर्मल बनेगा सर, इस येलो वाली लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करो, इस येलो वाली लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करो, करना पड़ेगा। तो परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, जैसे ही परपेंडिकुलर ड्रॉप किया यहां पर तुम्हें क्या मिलेगा, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा जिसको तुम आई कहोगे। अब देखो, है ना, ध्यान से समझना बच्चों, ये वाला जो टोटल एंगल है, देखो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, this is theta plus ten, है ना, this is theta plus ten, right. तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, you can say sir I का वैल्यू हो जाएगा 90 माइनस थीटा प्लस 10, यानी कि ये हो जाएगा सर 90 माइनस 10 माइनस थीटा, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया सर 80 माइनस थीटा। समझे, एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना हो गया, 80 माइनस थीटा। Very good. अब एक बात और कहा है क्वेश्चन में, यह कहा है कि जो इंसिडेंट रे है वो यहां टकराने के बाद में वर्टिकली अपवर्ड जाना चाहिए। टकराने के बाद में कैसे जाना चाहिए बच्चों, वर्टिकली अपवर्ड लाइक दिस। टकराने के बाद सीधा ऊपर। अब अगर ये टकराने के बाद सीधा ऊपर जा रहा है, अगर ये एंगल थीटा है तो this angle is definitely theta. भाई ये वाला थीटा है तो अल्टरनेट इक्वल एंगल ये भी थीटा है ना, इक्वल एंड ऑपोजिट एंगल हो गया बच्चों। ये थीटा है तो दिस इज 90 माइनस थीटा, और अगर ये 90 माइनस थीटा है तो this is going to be theta, यानी कि angle of refraction, angle of reflection कितना हो गया, थीटा। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना हो गया, थीटा। कोई कंफ्यूज तो नहीं है बच्चे, किसी को ये तो नहीं लगा कि सर ये कैसे हो रहा है, किस तरह से आ रहा है, क्या चीजें हैं। तो यहां पर आपको ये पता है लॉज से कि sir angle of incidence equals to angle of reflection. तो आप बोलोगे sir 80 minus theta is equals to theta, 2 theta is equals to 80, theta is equals to 40। Done done done, option C आगे बढ़ गए। Simple geometry, that's it. Simple geometry, that's it, isn't it? Right. No sir for what, no किस बात के लिए, समझ नहीं आया उसके लिए नो, या कंफ्यूजन के लिए। तो अब एक काम करो, थम्स अप करो, उससे मुझे समझ आएगा कि ये क्वेश्चन क्लियर हुआ कि नहीं, है ना। थम्स अप करो, उससे मुझे समझ आएगा कि क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं क्लियर हुआ। Come on, okay okay, yes yes, repeat कर देते हैं, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। हाँ भाई साहब, अब मुझे लग रहा है कि ऑप्टिक्स बाद में ही पढ़ाना चाहिए था। <laughs> राइट, देखो यार आपके ऊपर है सारी चीजें, है ना। अगर आप कॉप अप करोगे थोड़ा, है ना, कॉप अप करोगे थोड़ा सा चीजें, ये नहीं मान के चलोगे, ठीक है कि यार ये क्या हो गया, कैसे हो गया। रिपीट कर देते हैं एक बार फिर से।
जो जो सवाल में कहा है, जो जो सवाल में कहा है वही वही हम करते जाते हैं, वही वही हम करते जाते हैं। Let's have a look. अरे यार ये तो शायद चेंज हो गया, सवाल ही चेंज हो गया। हाँ यहां पर देखते हैं, लेट्स हैव ए लुक। देखो हॉरिजॉन्टल से थीटा डिग्री पर एक मिरर है, हॉरिजॉन्टल से थीटा डिग्री पर एक मिरर है और हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर हमने एक रे को इंसिडेंट किया, हॉरिजॉन्टल से 10 डिग्री पर हमने एक रे को इंसिडेंट किया। अब ये वाला एंगल, ये वाली येलो लाइन और ये ब्लू लाइन एक दूसरे से परपेंडिकुलर है। दिस येलो मिरर और ये blue normal are mutually perpendicular to each other. अब ये जो ग्रीन वाली लाइन है ये यहां से 10 और ये थीटा, सो ये टोटल एंगल कितना हो जाएगा, थीटा प्लस 10। तो अगर ये वाला एंगल 90 है, सो 90 माइनस थीटा प्लस 10 यानी कि 80 minus theta angle of incident हो गया। इतना काम उधर किया, इतना काम उधर किया। दूसरा काम, अगर ये एंगल थीटा है तो इसका बिल्कुल ऑपोजिट एंगल ये भी थीटा होगा। नाउ दिस व्हाइट कलर का हॉरिजॉन्टल ग्रीन कलर का रिफ्लेक्टेड रे 90 डिग्री पर है, so this angle should be 90 minus theta. Everyone yes. और अगर ये 90 माइनस थीटा हुआ, अगर ये 90 माइनस थीटा हुआ तो ये वाला थीटा होगा ना, because this yellow and this blue are at 90 degree with each other. तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन थीटा है, एंगल ऑफ इंसिडेंस 80 माइनस थीटा है। रूल क्या कहता है? रूल कहता है I is equal to R कर दो, 80 minus theta is equal to theta कर दो। सॉल्व किया, वी गॉट द रिजल्ट। अब बताओ, अब बताओ, अब क्लियर हुआ कि नहीं? अब क्लियर हुआ कि नहीं एवरीवन? अब क्लियर हुआ? चलो कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूं जिन्हें आप ट्राई करेंगे, ठीक है। So these are your homework. Discussion में करूंगा बच्चों, ठीक है। डिस्कशन में कब करूंगा? तो मैं करूंगा 18 तारीख को, 18 अप्रैल को मैं डिस्कशन करूंगा पूरे प्लेन मिरर के सारे के सारे क्वेश्चंस का, ठीक है। यहां पर आप जब सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर्स मिलने लग जाएंगे, ठीक है। तो यू विल बी गेटिंग, ठीक है, so this will be 30 degree. अच्छा, अरे यार कहां चला गया? हाँ, ये 30 या 16 दोनों में से कोई एक आंसर होगा, मुझे याद नहीं है, है ना। आंसर अगर याद नहीं है तो फिर आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। यहां पर हो जाएगा sir two mirror are placed perpendicular to each other, ठीक है। तो Parallel to the original ray, option B हो जाएगा, है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा। इसमें आपका आंसर हो जाएगा sir, this is 60 degree. And next अगर आप यहां पर देखेंगे मिनिमम लेंथ ऑफ मिरर हम कल कंटिन्यू करेंगे बच्चों, मिनिमम लेंथ ऑफ मिरर हम कल कंटिन्यू करेंगे। तो ये क्वेश्चन अब आपसे बनने वाले जो थे केवल दो सवाल, ठीक है। तो I hope you enjoy today's session, do let me know in the comment section आपको कितना मजा आया। एंड टेलीग्राम पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पर मेरा चैनल है बच्चों हेलो फिजिक्स के नाम से, ठीक है, जहां पर अभी आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएंगे, जहां पर आपको अभी पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएंगे, जहां पर आपको सारी क्लासेस की अपडेट भी मिल जाएंगी, ठीक है, क्लासेस अपडेट्स, जहां पर आपको एमएस मॉड्यूल्स मिल जाएंगे, ठीक है, जहां पर आपको क्या मिल जाएंगे बच्चों, सारे के सारे एमएस मॉड्यूल्स जो मैं चैप्टर वाइज लिखता हूं आप बच्चों के लिए, hand written notes along with the questions, ये सारे यहां पर मैं डाल देता हूं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। और एक चीज और है बच्चों, हमने sanjeevni बैच आज से ही शुरू किया है फॉर neet 2022 बच्चों, neet 2022 के एस्पिरेंट्स के लिए we have started Sanjeevani batch today only, जिसमें मैं ऑप्टिक्स ही पढ़ा रहा हूं, ऑप्टिक्स ही शुरू किया है वहां पर भी, सो that आप लोग बहुत ज्यादा अच्छे से एस कर सके। यहां से आपने अगर थोड़ा बहुत समझ भी लिया है, वहां एक्सटेंसिव प्रैक्टिस आप कर सकते हैं sanjeevni बैच में, राइट। तो आपको प्लस पर क्या-क्या बेनिफिट मिल जाते हैं, लाइव क्लासेस होती है बच्चों, तो इंटरेक्शन बेहतर हो पाता है। जैसे अभी आप यूट्यूब में अगर आप चैट सेक्शन में कुछ भी लिखेंगे तो वो मुझ तक नहीं पहुंच सकता या मैं उसे रीड नहीं कर सकता। आप क्या कर सकते हैं, वहां पर अपने क्वेरीज, अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, right. Live polls and leader boards हैं, आपकी परफॉर्मेंस को एनालिसिस करने के लिए वीकली टेस्ट सीरीज और यहां पर क्विज के क्वेश्चंस होते रहते हैं। और अभी एक्चुअल में एक बात यह भी बच्चों की एक बंपर ऑफर चल रहा है जिसमें 12 महीने के सब्सक्रिप्शन में आपको 3 महीने एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, राइट। तो अनलिमिटेड एक्सेस का बेनिफिट लेने के लिए क्या करो, right now right away Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो, उसके बाद में प्लस पे जाओ, neet यूजी कैटेगरी को सिलेक्ट करो, गेट सब्सक्रिप्शन, मल्टीपल ऑप्शन में से ये जितने हायर ड्यूरेशन के लिए जाओगे उतना ज्यादा बेनिफिशियल होगा। जब भी सब्सक्रिप्शन ले, कोड याद रखना एम एस लाइव, ठीक है। तो आपको डाउट क्लियरिंग ग्रुप्स में भी एक्सेस मिल जाएगा, आपको जितने भी मेरे एमएस मॉड्यूल्स हैं जो मैं खुद लिख रहा हूं हैंड रिटन, जिसमें ती-, तीन लेवल के क्वेश्चन है, लेवल 1, लेवल 2 एंड लेवल 3 बच्चों, ठीक है, और बोर्ड्स के लिए सेपरेट मॉड्यूल्स हैं, तो वो सारी चीजों के लिए आप यहां पर आ सकते हो। तो जब भी सब्सक्रिप्शन लें ध्यान रखिएगा कोड एम एस लाइव, ठीक है। आज सीप मैम की क्लास है, है ना, तो सीप मैम ह्यूमन रिप्रोडक्शन शुरू करने वाली हैं, तो रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कुछ सेल्स वगैरह के बारे में बढ़ाने, पढ़ाने वाले हैं। 6:30 पर उनकी क्लास शुरू हो रही है, जस्ट 2 मिनट में, तो कहीं जाना मत, इधर उधर भटकना मत, फटाफट से आ जाना, ठीक है।
ओके गाइस, चलो तो मिलते हैं आप लोगों से अगली कक्षा में, तब तक के लिए love you all, all the very best, take care. And हाँ, एक चीज और भी करना यार, अगर आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चाहिए तो मुझे बता देना, ठीक है, तो मैं ऑप्टिक्स को साइड बाय करके, है ना, और इलेक्ट्रो से शुरू कर दूं। मैंने स्टंट किया है हालांकि ये इस बार, ठीक, सोचा था आप लोगों को आपको पसंद आएगा, तो मुझे लगता है कि आया होगा, ठीक है। चलो okay guys, see ya, bye bye, take care, अपना ध्यान रखिएगा, इसी तरह से आगे बढ़ते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और हमेशा की तरह मचाते रहिएगा। Take care.